आने वाले समय में एसएससी, बीएसएससी, रेलवे, बीपीएससी के द्वारा बहुत सारे एग्जामिनेशन को कंडक्ट कराया जाएगा। अब इन सारे एग्जामिनेशन को मद्देनजर रखते हुए जनरल स्टडीज के सारे सेक्शन का फटाफट रिवीजन करेंगे और यकीन मानिए इसके बाद आपको जनरल स्टडीज के प्रश्न नहीं सताएंगे। स्वागत है दोस्तों आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल परीक्षा हॉल 24/7 पे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में परीक्षा हॉल 24/7 को शेयर कीजिएगा। दोस्तों आज हम बायोलॉजी के तीसरे मैराथन को करेंगे और इसके पहले हमने दो मैराथन कवर किया है। टोटल हमने कहा था कि बायोलॉजी के चार मैराथन आएंगे जिससे कि पूरा का पूरा बायोलॉजी हमारा कवर हो जाएगा। तो चलिए आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब हम आज वर्गीकरण से स्टार्ट करेंगे। इसके पहले वर्गीकरण से पहले हमने रोग वगैरह जो भी था उसको कवर किया है। दो मैराथन आप जरूर देखिएगा उसे। तो अगर वर्गीकरण की बात करें यानी कि क्लासिफिकेशन, तो क्लासिफिकेशन का महिमा मंडन आपको तो पता ही होगा ये कितना जरूरी है। क्लासिफिकेशन हर एक फील्ड में, चाहे वो आपके भौतिक जीवन जो भी है, मतलब हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के पास वर्गीकरण का क्या महत्व है इसे आपको पता होगा। देखिए क्लासिफिकेशन की बात करें तो जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है, जो जीवित जीव हैं, उसको क्लासिफाई करने के लिए बहुत सारे साइंटिस्ट, बहुत सारे बायोलॉजिस्ट ने अपना योगदान दिया। लेकिन अगर कहें क्लासिफिकेशन या फिर टैक्सोनॉमी के जनक, टैक्सोनॉमी का जनक या फादर किन्हें कहा जाता है, तो आपको एक नाम याद होगा, कैरोलस लीनियस साहब। ठीक है, कैरोलस लीनियस साहब ने को कहा जाता है फादर ऑफ टैक्सोनॉमी यानी कि वर्गीकी का जनक। लेकिन इनके द्वारा टू किंगडम क्लासिफिकेशन दिया गया था। ठीक है, two kingdom classification Carolus Linnaeus साहब के द्वारा द्वारा दिया गया था, याद रखिएगा। अच्छा, बात करते हैं अब यहां पर जो प्रश्न है उससे हम लोग सारे चीजों को डिटेल में करेंगे। चलिए, कहा जा रहा है कि उत्सर्जन के लिए सुंडिका ग्रंथि यानी कि प्रोबोसिस ग्लैंड निम्न में से किस फाइलम के जीवों में उपस्थित होती है। देखिए, अगर बात करें किस फाइलम में सुंडिका यानी कि प्रोबोसिस ग्लैंड होते हैं तो आपको याद रखना है हेमिकॉर्डेटा। ठीक है, हेमिकॉर्डेटा फाइलम के जीवों में सुंडिका ग्रंथि यानी कि प्रोबोसिस ग्लैंड होते हैं। देखिए, अगर बात करें कि फाइलम क्या है, किंगडम क्या है, class, order, family, genus, species, तो इसके बारे में आपको पता होगा कि इस तरह से जो है कैरोलस लीनियस साहब ने जो क्लासिफिकेशन का हायरार्की भी बताया था कि श्रृंखला कैसे ऊपर से नीचे हम चलेंगे। ठीक है, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो देखिए, उत्सर्जन के लिए सुंडिका ग्रंथि या फिर प्रोबोसिस ग्लैंड हेमिकॉर्डेटा संघ के जीवों में पाई जाती है। यह शरीर के आंतरिक भाग में उपस्थित होती है। इसमें एक ग्लोमे, ग्लोमेरुलस होता है जो उत्सर्जन की सहायता करता है। अच्छा, हेपेटोलॉजी किससे संबंधित है? देखिए, हेपे, सॉरी हेपेटोलॉजी नहीं, हर्पेटोलॉजी। हर्पेटोलॉजी जो संबंधित है वो सरीसृप यानी कि रेप्टाइल्स और एम्फीबियंस के स्टडी से। रेप्टाइल्स को तो आपको पता होगा कि मैमेलिया के अंतर्गत आपका रेप्टाइल्स आता है, आपका एम्फीबियंस आता है, तो इन सब के स्टडी से संबंधित है आपका हर्पेटोलॉजी की। ठीक है, हर्पेटोलॉजी, याद रखिएगा। अच्छा, अब यहां पर कहा जा रहा है कि जीव विज्ञान के पिता, जीव विज्ञान का पिता किसे कहा जाता है? देखिए, अगर बात करें जीव विज्ञान के पिता की, तो जीव विज्ञान का जनक कहा जाता है एरिस्टोटल यानी कि अरस्तु को, ठीक है। अरस्तु को जीव विज्ञान का जनक कहा जाता है। साथ ही साथ जूलॉजी का जनक भी अरस्तु को ही कहा जाता है। क्या? जूलॉजी यानी कि जंतु विज्ञान का जनक भी अरस्तु को कहा जाता है। देखिए, अरस्तु के एक एक शिष्य थे जिनका नाम था थियोफ्रेस्टस साहब। क्या? थियोफ्रेस्टस साहब नाम था, और थियोफ्रेस्टस को कहा जाता है बॉटनी का जनक। क्या? वनस्पति विज्ञान का जनक थियोफ्रेस्टस साहब को कहा जाता है, इतना आपको पता होगा। चलिए, पांच जगत वर्गीकरण। देखिए, हमने कहा कि टू किंगडम क्लासिफिकेशन दिया गया था किनके द्वारा, तो two kingdom classification Carolus Linnaeus साहब के द्वारा दिया गया था। उससे पहले भी क्लासिफिकेशन का जो प्रयास किया गया था एरिस्टोटल साहब के द्वारा किया गया था। उन्होंने भी जीवों को दो वर्गों में बांटा था, पादप तथा जंतु में। तो हम लोग उसे डिटेल में थ्योरी क्लास में करते हैं, लेकिन यहां जितना है उसे करते हैं, ठीक है। टू किंगडम क्लासिफिकेशन के बाद थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन दिया गया था अर्नस्ट हैकल साहब के द्वारा। फिर उसके बाद फोर्थ किंगडम क्लासिफिकेशन आया, फिर आया फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन। तो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सबसे बेस्ट और सबसे इफेक्टिव क्लासिफिकेशन कहा जाता है, जिन्हें दिया गया था आर एच विटेकर साहब के द्वारा। किनके द्वारा? आर एच विटेकर साहब के द्वारा 1969, उन्नीस सौ उनहत्तर में आर एच विटेकर साहब के द्वारा फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, जिसमें उन्होंने जीवों को मोनेरा के अंदर, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांट और एनिमेलिया में बांटा। याद रखिएगा, पांच किंगडम, पांच जगत, Monera kingdom, Protista kingdom, fungi kingdom, Plantae और एनिमेलिया। मोनेरा, प्रोटिस्टा, कवक, पादप और जंतु जगत में इन्होंने इन्हें बांटा। पांच जगत में सारे जो ऑर्गेनिज्म हैं उनको बांटा गया, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं, पांच जगत वर्गीकरण का प्रस्ताव किसने दिया था? तो पांच जगत वर्गीकरण का प्रस्ताव दिया था आर एच विटेकर साहब ने। मगरमच्छ में कितना चैम्बर्ड हार्ट होता है? मगरमच्छ का जो हार्ट होता है वो कितने, चार चैम्बर्ड होता है, तीन चैम्बर्ड होता है, एक चैम्बर्ड होता है या दो? देखिए, मगरमच्छ यानी कि क्रोकोडाइल्स जो हैं ये रेप्टाइल्स समूह में आते हैं, ठीक है, रेप्टाइल्स यानी कि सरीसृप में। अब आपको पता होगा कि रेप्टाइल्स जो होते हैं भाई साहब, इनमें अधिकतर जीवों का जो हृदय होता है वो तीन कोष्ठक वाला होता है, थर्ड थ्री चैम्बर्ड वाला होता है। लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन है आपका मगरमच्छ, जिनका हृदय मानव के जैसा चार कोष्ठक वाला होता है, फोर चैम्बर्ड वाला होता है, ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा, ये जो रेप्टाइल्स होते हैं वो असमतापी या ठंडे खून या कोल्ड ब्लडेड जानवर होता है, याद रखिएगा। मगरमच्छ में पसीने की ग्रंथियां नहीं होती, ये भी याद रख लीजिएगा कि मगरमच्छ में पसीनों की स्वेद स्वेद ग्रंथियां नहीं होती, स्वेट ग्लैंड नहीं होते। घोंघों का संबंध किस संघ से है? देखिए, घोंघा जो आता है ना वो आपका मोलस्का संघ में आता है। किसमें? मोलस्का संघ में आता है। देखिए, मोलस्का संघ के जो जीव होते हैं ना भाई साहब, उसमें आपका घोंघा है, सीप है, ऑक्टोपस है, ये सब आपको पता होगा, ऑक्टोपस है, ये सब मोलस्का के अंतर्गत आता है। अच्छा, मोलस्का की बात करें तो इसमें अगर आपसे पूछ लिया जाए कि इसका परिसंचरण तंत्र यानी कि सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा होता है, कैसा होता है, तो आप कहेंगे इसका जो परिसंचरण तंत्र होता है वो होता है ओपन। कैसा? ओपन परिसंचरण तंत्र, ओपन सर्कुलेटरी, खुला परिसंचरण तंत्र, ठीक है। इतना याद रख लीजिएगा मोलस्का के बारे में। साथ ही साथ ये याद रखिएगा कि जो, जो मोलस्का होता है, ठीक है, मोलस्का का जो आ, आ, उत्सर्जन के लिए या फिर एक्सक्रेशन के लिए इनके पास एक किडनी भी होती है, ठीक है, किडनी भी होते हैं, याद रखिएगा। उसके बाद इसका जो खून होता है, ब्लड जो होता है वो रंगहीन होता है, कलरलेस होता है, ठीक है, कलरलेस होता है। और इनका जो शरीर होता है, ये इंपॉर्टेंट है कि इनका शरीर कवच से ढका होता है। क्या? एक कवच से ढका होता है, ये याद रख लीजिएगा, ठीक है। जिसके उदाहरण आपको दिया मैंने, घोंगा है, सीप है, ऑक्टोपस है। और मोलस्का संघ में याद रखिएगा कि मोलस्का संघ में कुछ ऐसे जीव हैं जिनका नाम आपको फिश के जैसा लगेगा, यानी लगेगा कि यह मछली है, लेकिन वो मछली नहीं है। जैसे कि आपका जो ऑक्टोपस है इसे कहा जाता है डेविल फिश। क्या कहा जाता है? Devil fish. अब आप देखेंगे कि ये तो फिश कह रहा है भाई साहब, तो ये मछली है क्या? नहीं, ये मछली नहीं बल्कि मोलस्का संघ के जीव है, मछली नहीं है, मछली का नाम से समानता है, ठीक है, डेविल फिश। साथ ही साथ मोलस्का संघ में एक कटल फिश आता है, तो याद रख लीजिएगा कटल फिश और डेविल फिश, डेविल फिश जिसे कि ऑक्टोपस कहा जाता है। इतना आपको यहां से पता चल गया। अब हम आगे देखते हैं। तो अगर आपने अच्छे से क्लास को पूरा देखा तो आपसे साइंस के प्रश्न नहीं छूटेंगे, जनरल स्टडीज के प्रश्न नहीं छूटेंगे, ठीक है। चलिए, उभयचरों से संबंधित जंतु विज्ञान की शाखा, तो उभयचर से संबंधित अभी हमने देखा था कि रेप्टाइल्स और उभयचर यानी कि रेप्टाइल्स और एम्फीबियन से संबंधित जो जंतु हैं उनको उनका स्टडी हर्पेटोलॉजी के अंतर्गत करा जाता है, ठीक है, हर्पेटोलॉजी के अंतर्गत करा जाता है। मैमोलॉजी के अंदर स्तनधारियों की आ, आ, क्या किया जाता है, स्टडी किया जाता है, ठीक है। चलिए, अष्टबाहु, अष्टबाहु यानी कि ऑक्टोपस, ऑक्टोपस किस फाइलम से संबंधित है? तो ये हमने कहा ऑक्टोपस जो है ये मोलस्का संघ से संबंधित है और इसे डेविल फिश का नाम भी दिया जाता है। क्या? डेविल फिश का नाम भी दिया जाता है। चलिए आगे देखिए, अब आगे देखिए कहा जा रहा है कीटों के अध्ययन को क्या कहा जाता है। कीट यानी कि इंसेक्ट्स के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो इंसेक्ट्स के अध्ययन को एंटोमोलॉजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एंटोमोलॉजी। आपको माइकोलॉजी पता होगा, फाइकोलॉजी पता होगा, ये सब आपको पता होगा, ठीक है। चलिए, निम्न में से किसे प्लांट किंगडम का उभयचर कहा जाता है? देखिए अगर बात करें प्लांट किंगडम की तो हम बॉटनी जब पढ़ेंगे डिटेल में थ्योरी क्लास में तो वहां भी देखेंगे चीजों को, ठीक है। और अगर प्लांट किंगडम की बात करें तो प्लांट किंगडम को दो पार्ट में बांटा जाता है, ये तो आपको पता होगा, एक बिना पुष्प वाला प्लांट और एक पुष्प वाला प्लांट। बिना पुष्प वाले प्लांट को कहा जाता है क्रिप्टोगेम। क्या कहा जाता है? क्रिप्टोगेम्स। और जो जिसके पास पुष्प होता है यानी कि फ्लावर होता है उसे फेनेरोगेम कहते हैं। अब क्रिप्टोगेम के अंदर भी तीन ग्रुप में इसे बांटा जाता है। एक तो आपका क्या होता है थैलोफाइटा, फिर आपका आता है ब्रायोफाइटा, फिर टेरिडोफाइटा। उसके बाद फेनेरोगेम में जो आपका क्या आ जाता है, फेनेरोगेम के अंदर एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म आता है। एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म, देखिए एंजियोस्पर्म जो होता है इसके जो जो भी पौधे या फिर इसके अंदर जो प्लांट्स आते हैं उसमें जो बीज होता है, उसमें जो बीज होता है वो ढका होता है, लेकिन जो जिम्नोस्पर्म के प्लांट होते हैं उसमें बीज ढका हुआ नहीं होता, ये हम डिटेल में पढ़ेंगे। साथ ही साथ प्लांट किंगडम का जो आ, आ, क्या बोलते हैं कि उभयचर या एम्फीबिया कहा जाता है, वो ब्रायोफाइटा को कहा जाता है। किसे? ब्रायोफाइटा को, यानी कि ये जल में भी रह सकता है, थल में भी रह सकता है, ठीक है, इतना याद रखिएगा। चलिए आगे देखिए, अच्छा इसके उदाहरण देख लीजिएगा, ब्रायोफाइटा के मॉसेज हैं, लिवरवर्ट्स है, हॉर्नवर्ट्स है, ये, ये एग्जाम्पल्स हैं, याद रखिएगा। देखिए निम्न में से कौन सा जीव मोनेरा जगत से संबंधित है? देखिए आर एच विटेकर साहब के द्वारा फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया गया, उसमें जो पहला जीव रखा गया मोनेरा के अंतर्गत। तो देखिए डेवलपमेंट जैसे जैसे होगा, सेल स्ट्रक्चर के आधार पर, बॉडी स्ट्रक्चर के आधार पर, टिश्यू और स्ट्रक्चर के आधार पर, उनके लाइफ स्टाइल के आधार पर जो है सेल को अलग-अलग या फिर वो खाना बनाता है या नहीं बनाता है, तो इस तरह से बहुत सारे बेसिस को रख करके वहां क्लासिफिकेशन किया गया था। तो अगर मोनेरा की बात करें तो ये कैसे जीव होते हैं, तो सारे के सारे प्रोकैरियोटिक, प्रोकैरियोटिक कोशिका तो क्या होता है पता ही होगा आपको, सारे के सारे प्रोकैरियोटिक और यूनिसेल्युलर, अगर प्रोकैरियोटिक है तो यूनिसेल्युलर होगा, तो सारे के सारे प्रोकैरियोटिक यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म को रख दिया मोनेरा के अंतर्गत। और मोनेरा के अंतर्गत जितने भी बैक्टीरिया आप देखेंगे, जितने भी जीवाणु हैं, वो सारे के सारे मोनेरा किंगडम में रख दिया गया, ठीक है, मोनेरा किंगडम में रख दिया गया, इतना तो आपको याद होगा। अब, अब मोनेरा किंगडम में रख दिया गया जिसमें आपका आ, क्या है, साइनोबैक्टीरिया आपने देखा होगा, ब्लू ग्रीन एल्गी या फिर जो माइकोप्लाज्मा है, ये सब है मोनेरा किंगडम में आता है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे देखिए, कहा जा रहा है कि जो आ, एक मिनट, हाँ, निम्न वर, निम्नलिखित वर्गिकी श्रेणी में, देखिए वर्गिकी श्रेणी यानी कि जो टैक्सोनॉमी कैटेगरीज होते हैं उनमें से कौन से तीन की तुलना में वर्गिकी पदानुक्रम में सर्वोच्च स्थान रखता है, ठीक है, सर्वोच्च स्थान। देखिए जैसे कि आपको पता होगा कि किसी इंसान को आपको क्या करना है, पॉइंट आउट करना है, ठीक है। मान लिया कि कह दिया ये भारतीय है, क्या कहा कि ये भारतीय है, मतलब भारतीय है, इंडियन है, तो इंडियन में तो सब आते हैं, हम हैं, आप हैं, हर, हर कोई है। लेकिन अगर भारतीय, सबसे पहले क्या कहेंगे कि भारतीय, उसके बाद क्या कहेंगे कि ये किसी पर्टिकुलर राज्य से है, तब क्या होगा, और उसको हमने क्या किया, एलोबरेट कर दिया और पॉइंट आउट कर दिया। फिर उसके बाद कहा गया ठीक है ये किसी, जैसे आप झारखंड या बिहार या कहीं से यूपी से हैं, हरियाणा से हैं, तो आप हरियाणा के सारे लोग हो जाएंगे, ठीक है। उसमें अब उसको और क्या किया गया, उसको और समराइज किया गया ब्रीफ में, अगर उससे उसके बारे में बात किया गया तो कहेंगे कि ये जो है किसी राज्य के इस जिले से है, ठीक है, इस तरह से क्लासिफाई करता है, इस तरह से हायरार्की चलता है। अगर और कहेगा कि ठीक है ये जिला से कौन सा है, फिर बोलेगा ये किसी ब्लॉक, इस ब्लॉक से है, ठीक है। फिर कहेगा कि अच्छा ब्लॉक कोई एक इंसान है उसके बारे में बताइए, कहेगा ये ब्लॉक तो उसके बाद जो है ये इस विलेज से है। उसके बाद कहेगा ठीक है विलेज की बात भी जान गए तो ये इसका घर कहाँ पर है, तो एड्रेस पता चल जाएगा विलेज में। तो इस तरह से हायरार्की चलता है। सेम उसी प्रकार से जो है हमारे आ, क्या बोलते हैं जो ऑर्गेनिज्म होते हैं, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म्स होते हैं, उसमें भी क्या होता है, सेम इसी तरह से हायरार्की चलता है। सबसे पहले क्या होता है, किंगडम होता है। क्या सबसे पहले किंगडम होता है यानी कि जगत होता है, उसके बाद फाइलम होता है, ठीक है, फाइलम यानी कि संघ होता है, उसके बाद ऑर्डर होता है, ठीक है, ऑर्डर के बाद आपका क्या आता है, फैमिली आता है, जीनस आता है, स्पीसीज आता है। इस तरह से जो है हायरार्की चलता है। तो यहां पर हम कह सकते हैं कि जो ऑर्डर है ये फैमिली, जीनस, स्पीसीज ये सबसे ऊपर है, ठीक है, इन सबसे ऊपर है। चलिए आगे देख लेते हैं। देख लीजिए यहाँ क्या है, आ, सबसे पहले आ, आ, क्या है, किंगडम है, फिर फाइलम है, क्लास है, ऑर्डर है, फैमिली है, जीनस है, स्पीसीज है, ठीक है। चलिए देखिए अगर बात करें प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं, कोशिकाएं निम्न में से किस प्राणी जगत में पाई जाती है। प्रोकैरियोटिक, अभी हमने कहा ना प्रोकैरियोटिक यानी कि मोनेरा, प्रोकैरियोटिक यानी कि मोनेरा, मोनेरा यानी कि बैक्टीरिया, ठीक है, याद रखिएगा। और प्रोकैरियोटिक कोशिका जो होता है अनडेवलप्ड कोशिका होता है। क्या अनडेवलप्ड, पूरी तरह से विकसित नहीं होती है, और अगर पूरी तरह से विकसित नहीं है तो इसके जो सारे सेल के जो ऑर्गेनेलीज हैं, अंग है, इसमें सब अच्छे तरीके से विद्यमान नहीं रहते हैं। इसका जो न्यूक्लियस होता है वो भी ऐसे ही ढंगरते रहता है, ठीक है। वह वंश जो मानव से संबंध रखता है, अच्छा मानव से संबंध रखने वाला वंश पूछा जा रहा है यानी कि जीनस पूछा जा रहा है, ठीक है। तो मानव का जो जीनस है, जो मानव का जीनस है वो होमो है, और स्पीसीज क्या है, तो स्पीसीज है सेपियंस, सेपियंस, ठीक है। तो जीनस और स्पीसीज किसी भी व्यक्ति, किसी भी ऑर्गेनिज्म का साइंटिफिक नेम को डिफाइन करता है, टू, टू, टू जो आपका बाइनोमियल नोमेनक्लेचर होता है उस तरह से हम देखेंगे उसे। तो क्या हो गया, जीनस हमारा क्या है, होमो है। अगर बात करें कि हम किस आ, आ, क्या बोलते हैं ऑर्डर के हैं, हमारा ऑर्डर क्या है, हम किस गण से आते हैं, तो हम प्राइमेट्स गण में आते हैं, जिसमें आपका वानर भी आता है, कपि भी आता है, हम ह्यूमंस भी आते हैं प्राइमेट्स में, ठीक है। उसके बाद अगर कहें मेमेलिया, मेमेलिया जो है मेमल्स क्लास है हम लोगों का, क्या हम किस वर्ग के हैं, तो मेमेलिया क्लास के हैं। अगर बात करें कि हम किस फैमिली से हैं, तो हम हैं होमिनिडे फैमिली से, ठीक है। तो अगर किंगडम की बात करें तो एनिमल किंगडम, ठीक है। उसके बाद फाइलम की बात करें तो हम कॉर्डेट्स से हैं, और ऑर्डर की बात करें तो हम प्राइमेट्स हैं। अगर क्लास की बात करें तो मैमेलिया हैं, फैमिली की बात करें तो होमिनिडे, और अगर वंश यानी कि जीनस होमो और स्पीसीज सेपियंस। जब हम होमो सेपियंस कहेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि हाँ ये इंसान के बारे में बात कर रहा है, ठीक है, इंसान ह्यूमंस के बारे में बात कर रहा है, ठीक है। एनिमिलिया, तो एनिमिलिया के अंदर तो आपका शेर भी आएगा, बाघ भी आएगा, हाथी, चीता, जो भी है एनिमिलिया में आ जाएगा। लेकिन एनिमिलिया हम लोग तो एनिमल वो नहीं है ना, हम लोग तो होमो सेपियंस हैं। तो इस तरह से क्या होगा, धीरे धीरे करके हम जो है एक स्पेसिफिक ग्रुप में पहुंच जाते हैं, ठीक है। चलिए यहां पर कहा जा रहा है निम्न में से कौन सा वर्गीकरण के विभिन्न स्तरों पर उपसमूहों की सही व्यवस्था। तो सबसे पहले किंगडम, फिर phylum, class, order, family, genus, species, याद हो गया होगा, ठीक है। चलिए देखिए कहा जा रहा है कि द्विपदीय नामकरण पद्धति यानी कि binomial nomenclature was founded by, देखिए बायोनोमियल नोमेनक्लेचर जो है इन्हें भी कैरोलस लीनियस साहब के द्वारा ही क्या किया गया था, डिफाइन किया गया था, लाया गया था लेकर के कैरोलस लीनियस। अब ऐसा इन्होंने किया क्या, देखिए क्या होता है कि कहीं पर अलग-अलग लोग चीज़ों को, ऑर्गेनिज्म को अलग अलग नाम से बुलाते हैं। कहीं पर बाघ को आ, हम लोग बाघ बोलते हैं तो कहीं व्याघ्र बोलता होगा, बंगाली में कुछ और बोलता है, तमिलनाडु में उसका कुछ और बोला जाता है, ठीक है, स्पेनिश भाषा में बाघ को कुछ और बोला जाता होगा। तो अलग अलग लोग किसी ऑर्गेनिज्म को अलग अलग नाम से बोलते हैं, लेकिन कोई एक ऐसा नामकरण होना चाहिए जिससे कि विश्व के सभी लोग ये जान जाए कि ये स्पेशली इसके बारे में बात कर रहा है, ठीक है, इसके बारे में। जैसे हम लोग इंसान कहते हैं, मानव कहते हैं, मनुष्य कहते हैं, ह्यूमंस कहते हैं, कहीं पर और कहा जाता होगा इंसान को, तो हम जाएंगे वहां समझ नहीं पाएंगे, लेकिन जैसे ही हम कहेंगे होमोसेपियंस तो ये कह देगा हाँ आप कह रहे हैं ह्यूमंस की बात। अगर हम कहते हैं मेढक, कहीं बेंग कहता है, कहीं फ्रॉक कहता है, लेकिन हम उसे राना ट्रिगरीना कह दे तो ये समझ जाएगा ये मेढक की बात कर रहा है। अगर कहीं कहा जाता है टाइगर, कहीं कहता है बाघ, कहीं कहता है पुली, कहीं कहता है व्याघ्र, तो ये बताइए कि अगर इसका जो साइंटिफिक नेम है, जो जो बायोनोमियल नोमेनक्लेचर दिया गया था पैंथेरा टिग्रिस, तो जैसे ही पैंथेरा टिग्रिस कहा गया तो टिग्रिस किसकी जाति प्रजाति, ये बाघ की प्रजाति है, और जीनस क्या है इसका, तो पैंथेरा है, ठीक है। इस प्रकार से आपको कुछ साइंटिफिक नेम भी याद करने होंगे बायोनोमियल नोमेनक्लेचर से, जिसमें कि आपका जो पहला वर्ड है ये जीनस को दर्शाता है यानी कि वंश को, और दूसरा जो है ये बताता है उसकी प्रजाति यानी कि जाति को। क्या समझ में आया? चलिए आगे देखते हैं। देखिए कहा जा रहा है कि जो केचुआ है, केचुआ, केचुआ हुआ, जोक हुआ, ये सब एनेलिडा प्रजाति के अंतर्गत आता है। केचुआ हुआ, जोक हुआ, ये सब क्या है, एनेलिडा। और एनेलिडा जो है ये इनवर्टिब्रेट है। इनवर्टिब्रेट और वर्टिब्रेट तो आपको पता होगा, ठीक है। इनवर्टिब्रेट और वर्टिब्रेट, वर्टिब्रेट तो आपको पता होगा। वर्टिब्रेट यानी कि जिसका रीढ़ का हड्डी होता है, इनवर्टिब्रेट जिसमें रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती, मेरुरज्जु नहीं होता, कॉर्डेट्स नहीं होता है, ठीक है। तो केचुआ एनेलिडा के संघ के अंतर्गत आता है। यह एक इनवर्टिब्रेट प्राणी है और केचुओं के अंदर बंद परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। कैसा? बंद परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। झींगा, अब यहां पर बात आ जाती है झींगा की। तो जो झींगा मछली आप लोगों में से बहुत लोगों ने खाया भी होगा, वैसे तो हम पूरी तरह से वेजिटेरियन हैं लेकिन जानते हैं बहुत सारे लोगों ने खाया होगा। तो झींगा की बात करें तो ये ऑर्थोपोडा, ये कोई मछली नहीं है, याद रखिएगा। झींगा मछली तो हम लोग कह देते हैं लेकिन ये मछली नहीं बल्कि मछली से समानता रखता है। देखिए मछली उपवर्ग में ये नहीं आता है। क्या ये झींगा, देखिए झींगा को क्रेफिश कहा जाता है, झींगा को क्रेफिश कहा जाता है, लेकिन ये मछली वर्ग में, मछली फिशेज उपवर्ग में नहीं आकर के ये ऑर्थोपोडा के अंतर्गत इसे रखा गया है। क्यों रखा गया ऑर्थोपोडा के अंतर्गत भाई साहब? क्योंकि झींगा मछली में जो इसके पैर होते हैं वो ज्वाइंट होते हैं, संधि युक्त पाद यानी कि जो ज्वाइंटेड लेग्स होते हैं, इसका एक ऑर्थोपोडा संघ का एक महत्वपूर्ण फीचर है, इंपॉर्टेंट फीचर है। इस कारण से झींगा मछली को ऑर्थोपोडा के अंतर्गत रखा गया है, मछली वर्ग में नहीं रखा गया है, ठीक है। तो ऑर्थोपोडा की अगर बात करें तो ऑर्थोपोडा जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ है, क्योंकि इसके अंदर पाए जाने वाले जो जीव हैं ये पूरे विश्व में सबसे ज्यादा पाए जाते हैं, ठीक है। अगर ऑर्थोपोडा की बात करें तो इसका शरीर जो है तीन पार्ट में बटा रहता है, एक, एक इसका सिर, दूसरा जो छाती वाला पार्ट है और तीसरा जो पेट है। तो सिर, वक्ष, उदर, ये तीन पार्ट में ही बटा रहता है, जिसमें कि आपका क्या क्या आ जाएगा, झींगा मछली जिसे क्रेफिश कहा जाता है, सिल्वर फिश भी ऑर्थोपोडा के अंतर्गत आता है, याद रखिएगा। तितली है, मक्खी है, मकड़ी है, बिच्छू है, ये सब आपका ऑर्थोपोडा के अंतर्गत आता है। कीड़ों के अध्ययन यानी कि इंसेक्ट्स के अध्ययन को क्या कहा जाता है, एंटोमोलॉजी कहा जाता है। एंथ्रोपोलॉजी के अंतर्गत क्या कहा जाता है, तो ह्यूमंस, ह्यूमंस के डेवलपमेंट, जैसे वो शुरुआत में था उसके ओरिजिन से लेकर अभी तक हम कैसे डेवलप हुए हैं, तो इसके बीच की कड़ी का अध्ययन करना ही एंथ्रोपोलॉजी कहलाता है। ऑर्निथोलॉजी के अंतर्गत हम पक्षी विज्ञान का अध्ययन करते हैं, पक्षियों के अध्ययन करते हैं। और जियोलॉजी, तो जियो का मतलब क्या होता है, ये तो वर्ल्ड या पृथ्वी के अध्ययन करा जाता है, ठीक है। चलिए देखिए, कहा जा रहा है कि विशेष रूप से निर्मित तालाबों एवं पोखरों में मछली पालन के लिए प्रयुक्त एक शब्द है। देखिए, अगर मछली पालन के लिए, मछली को पालने के लिए विशेष रूप से जिस तालाब या पोखर में मछली को पाला जाता है तो उसे पीसी कल्चर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पीसी कल्चर कहा जाता है, इसे याद रख लीजिएगा, ठीक है। पीसी कल्चर। देखिए, हॉर्टिकल्चर क्या है, विटीकल्चर क्या है, तो अंगूर की खेती करना विटीकल्चर है। हॉर्टिकल्चर बागवानी के अंतर्गत आता है, एग्रीकल्चर तो आपको पता ही होगा। देखिए, कल्चर का मतलब होता है कोई चीज को सहेजना, बनाना, उसका देखभाल करना, ठीक है। चलिए, अमीबा प्रजाति के अंतर्गत आता है, किस प्रजाति के अंतर्गत अमीबा किस प्रजाति के अंतर्गत आता है? हमने देखा मोनेरा, तो मोनेरा के अंतर्गत सारे के सारे बैक्टीरियाज को रखा जाता है, यूनिसेल्युलर प्रोकैरियोटिक सेल वाले को। फिर जो अगला आएगा उसमें थोड़ा डेवलपमेंट होगा, तो मोनेरा के बाद प्रोटिस्टा आया, और प्रोटिस्टा में, प्रोटिस्टा में कौन से जीव को रखा गया, तो प्रोकैरियोटिक को तो केवल मोनेरा में रख दिया गया। उसके बाद प्रोटिस्टा से लेकर के जितने भी संघ हैं, जितने भी किंगडम हैं, उन सबको प्रो यूकैरियोटिक में रखा गया। और यूकैरियोटिक सेल पूरी तरह से डेवलप्ड सेल होता है। यूकैरियोटिक सेल होता है ना जो भाई साहब, वो आपका यूनिसेल्युलर यानी कि एक कोशिकीय और मल्टी सेल्युलर यानी कि बहुकोशिकीय दोनों होता है। अब अगर बात करें यूकैरियोटिक, यूकैरियोटिक यूनिसेल्युलर की, यूकैरियोटिक यूनिसेल्युलर को रख दिया गया है प्रोटिस्टा के अंदर। किसके अंदर? प्रोटिस्टा के अंदर। तो प्रोटिस्टा में हम क्या-क्या देखेंगे आपको यहां बता देते हैं। आपका एक होता है डाइटम्स, ठीक है, उसके बाद डाइनो फ्लैजिलेट, पैरामीशियम, युगलिना, अमीबा, ये सब जो है ना, ये सब आपका एक आपका स्लाइम मोल्ड, ये सब आपका प्रोटोजोआ के अंतर्गत आता है और प्रोटिस्टा के अंदर, ठीक है। और प्रोटिस्टा में जो अमीबा है ये आपका प्रोटोजोआ के अंतर्गत आता है, ठीक है। ये हम लोग आगे डिटेल में पढ़े हैं, पढ़ेंगे भी। तो अमीबा किसके प्रजाति के अंतर्गत? प्रोटोजोआ के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत? प्रोटोजोआ के अंतर्गत आता है, ठीक है, याद रख लीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं। देखिए एनेलिडा के अंतर्गत हमने क्या देखा? केचुआ जोक देखा। एनेलिडा के अंतर्गत क्या देखा? केचुआ देखा, जोक देखा, ये सब हमने देखा ना अभी। उसके बाद पोरीफेरा, पोरीफेरा के अंतर्गत कौन आते हैं? तो जिसके शरीर में छिद्र होता है उसे पोरीफेरा में रखा जाता है। क्या? पोरीफेरा में रखा जाता है, जैसे कि स्पंजेस वगैरह, ठीक है। प्लेटी हेलमिन्थीज, तो याद रख लीजिएगा प्लेनेरिया, लीवर में जो फ्लूक होते हैं, जो कृमि होते हैं, वो आपका प्लेटी हेलमिन्थीज के अंतर्गत रखा जाता है, ठीक है। चलिए, जीवाणु यानी कि बैक्टीरिया, नीलहरित शैवाल यानी कि ब्लू ग्रीन एल्गी और अथवा साइनोबैक्टीरिया। देखिए ब्लू ग्रीन एल्गी को ही साइनोबैक्टीरिया कहा जाता है, ये फोटोसिंथेसिस करता है, याद रखिएगा, ठीक है। तथा माइकोप्लाज्मा, ये सब के सब किस जीवों के, किस जगत के जीव हैं, तो ये सब के सब मोनेरा। देखिए बैक्टीरिया है तो ये मोनेरा होगा भाई साहब। माइकोप्लाज्मा जो होता है ये सबसे सबसे छोटी बैक्टीरिया है, सबसे छोटा जीवाणु और सबसे छोटी कोशिका वाला जीव भी आपका माइकोप्लाज्मा ही होता है, ठीक है। चलिए देखिए जीवों के वर्गीकरण में, जीवों के वर्गीकरण में जो अभिलक्षण होते हैं, जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, जिनके आधार पर हम जीवों को क्लासिफाई करते हैं, वो क्या है? तो आ, आ, जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो आकृति मतलब स्ट्रक्चर, उसके बिहेवियर का विवरण करना ही उसका कैरेक्टरिस्टिक्स होता है। जैसे आप किसी के कैरेक्टरिस्टिक्स बताएंगे तो उसका कैसा शेप है, वो कैसा दिखता है, गोरा है, काला है, नाटा है, लंबा है, मोटा है, पतला है, ठीक है, उसके बाल ऐसे हैं तो इसकी आकृति, उसका व्यवहार बताएंगे कि बहुत सौम्य है, सॉफ्ट है, ऑनेस्ट है, ये सब बताएंगे, या फिर कहेंगे बहुत दुष्ट है, ठीक है, इस तरह से कुछ बता सकते हैं। तो कैरेक्टरिस्टिक्स जो होता है वो आकृति तथा व्यवहार का विवरण होता है, या दूसरे शब्दों में कहें तो विशेष स्वरूप या विशेष प्रकार ऐसे है। चलिए मकड़ियां, मकड़ियां प्राणी वर्गीकरण के किस वर्ग में आती है? देखिए अभी हमने कहा था ना कि मकड़ियां को रखा जाता है, आप आ, आ, मकड़ियों वगैरह को, मक्खी ये सबको रखा जाता है किसमें, तो ऑर्थोपोडा, और ऑर्थोपोडा के अंदर भी एरेक्निड्स, एरेक्निड्स के अंदर रखा जाता है मकड़ियों को, याद रखिएगा एरेक्निड्स। मकड़ियां एरेक्निड्स, एरेक्निडा वर्ग के अंतर्गत आती हैं। यह ऑर्थोपोडा संघ का प्राणी है और मकड़ियों में चार जोड़ी पैर पाए जाते हैं। कितने जोड़ी? चार जोड़ी पैर पाए जाते हैं। स्पंज किसके अंतर्गत आता है भाई साहब? पोरीफेरा के अंतर्गत। अब देखिए कशेरुकी तथा अकशेरुकी के देखेंगे, यानी कि वर्टिब्रेट इनवर्टिब्रेट्स को देखने वाले हैं। चलिए आगे देखते हैं। कहा जा रहा है निम्न में से कौन रज्जुकी यानी कि कॉर्डेट्स की विशेषता है? कॉर्डेट्स की विशेषता है कौन सी? कॉर्डेट की विशेषता नहीं है। यहां पर कहा जा रहा है कॉर्डेट्स की विशेषता नहीं है। तो यहां पर देखिए कॉर्डेट्स जो होते हैं, जो कॉर्डेट्स होते हैं वो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र पृष्ठीय, खोखला और एकल है। कॉर्डेट्स के केंद्रीय तंत्रिका तंत्र पृष्ठीय, खोखला और एकल होता है। एक पश्चगुदा और पुच्छ मौजूद होता है, ठीक बात है, ये भी सही है। नोटोकार्ड अनुपस्थित होता है, बिल्कुल गलत। देखिए अगर बात करें कॉर्डेटा में तो नोटोकार्ड होता है, क्या होता है? कॉर्डेटा के अंतर्गत नोटोकार्ड होता है और हृदय उपस्थित होता है, ये तो सही है, हृदय उदरस्थ होता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, रीढ़ की हड्डी वाले प्राणी यानी कि वर्टिब्रेट किस प्रजाति के अंतर्गत रखे गए हैं? तो कॉर्डेटा के अंतर्गत रखे गए हैं। किसके अंतर्गत? कॉर्डेटा के अंतर्गत रखे गए हैं। देखिए ऐसे कॉर्डेटा जो कि नोटोकार्ड उसमें नहीं होता है तो उसे एकाइनोडर्मेटा के अंतर्गत रखा जाता है, याद रखिएगा। और जिस कॉर्डेटा को में नोटोकार्ड पाया जाता है तो वो तो हम लोग देखेंगे ही, कशेरुकी सब जो है प्रोटोकॉर्डेटा, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं, निम्न में से कौन कशेरुकी प्राणी नहीं है? कशेरुकी प्राणी नहीं है, रीढ़ की हड्डी जिसमें नहीं पाया जाता। तो देखिए अभी हमने देखा पक्षियों के अंदर पाया जाता है, मछलियां में मछली, पक्षी को किस मैमेलिया के किस ग्रुप में रखा गया है, तो एप्स ग्रुप में रखा गया है, ठीक है, पक्षी ग्रुप में। उसके बाद मछलियों को रखा गया है पिसेज में, ठीक है। उसके बाद मैमल्स जो स्तनधारी हम लोग हैं, और उसके बाद जो स्नेल्स हैं, क्या इसमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है? ये वर्टिब्रेट है? नहीं, ये वर्टिब्रेट नहीं, घोंघा तो ऑर्थोपोडा के अंतर्गत आता है, ठीक है। चलिए, कहा जा रहा है कि घोंघा ऑर्थोपोडा नहीं और घोंघा मोलस्का के अंतर्गत आता है, ठीक है। निम्न में से कौन सा जीव अंडे देता है और प्रत्यक्षतः बच्चे पैदा नहीं करता? देखिए कौन सा जीव अंडे देता है। अगर बात करें मैमेलिया की, मैमेलिया यानी कि स्तनधारी जीवों की, तो इसमें से इसमें से लगभग लगभग सारे स्तनधारी क्या होते हैं, अंडे नहीं देते। लेकिन यहाँ पर जो स्तनधारी या मेमेलिया की बात करें तो उसे बांटा जाता है, उनके बच्चे किस प्रकार से होते हैं, या तो अंडे से, या फिर अंडे नहीं देते हैं, पूरी तरह से बच्चे पैदा करते हैं, या फिर बच्चे होते हैं लेकिन पूरी विकसित नहीं होते, पूरी तरह से डेवलप्ड नहीं होते, अनडेवलप्ड बच्चे पैदा होते हैं, बाद में उसे क्या किया जाता है, बाहर ला करके उसको डेवलप किया जाता है। तो ये तीन प्रकार के मेमेलिया के रूप में बांटा जाता है। एक तो आपको रखा जाता है प्रोटोथीरिया में, किसमें रखा जाता है, प्रोटोथीरिया। देखिए ऐसे मेमेलिया, ऐसे जीव, ऐसे जीव प्रोटोथीरिया के अंतर्गत रखे जाते हैं जो अंडे देते हैं। याद रखिएगा अंडे देने वाले स्तनधारी कौन है, प्रोटोथीरिया है, जिसका एग्जाम्पल है ऑस्ट्रेलिया में पाया जाने वाला एकिडना और प्लेटिपस। क्या ऑस्ट्रेलिया इधर पाया जाने वाला एकिडना, एकिडना और प्लेटिपस। प्लेटिपस का जो मुंह होता है ना वो बतख की जैसा वो आगे रहता है, ठीक है। तो एकिडना, प्लेटिपस ये सब अंडे देने वाले स्तनधारी हैं, और वो स्तनधारी जो कि अंडे नहीं पूरी तरह से विकसित बच्चे पैदा करते हैं। तो ये लोग क्या हैं, ह्यूमन्स हैं, मानव है, यूथीरिया, ठीक है। और ह्यूमन्स है, कुत्ता, गाय, मनुष्य, मनुष्य, ह्यूमन, ये सब क्या है, पूरी तरह से बच्चे देते हैं। बकरी हो गया, तो पूर्ण विकसित बच्चे को जन्म देने वाला यूथीरिया। और याद रखिएगा एक होता है प्रोटोथीरिया जो अंडे देते हैं, और यूथीरिया यानी कि पूर्ण विकसित बच्चे। इनके बीच का होता है मेटाथीरिया। क्या होता है, मेटाथीरिया। और मेटाथीरिया जो होता है ना, ये अंडे तो नहीं देते लेकिन पूर्ण विकसित बच्चे भी नहीं पैदा करते। ये क्या करते हैं, अविकसित बच्चों को पैदा करते हैं। उसके बाद क्या होता है, ये जो मेटाथीरिया वाले जीव होते हैं ये उन बच्चों को बाहर लाते हैं और उसको एक मार्सुवियल थैली में रखते हैं और उसको डेवलप करते हैं, जैसे कि कंगारू, ठीक है, कंगारू। चलिए आगे देखते हैं। कहा जा रहा है कि मार्सुपियल्स की विशेष विशिष्ट विशेषता क्या है। तो मार्सुपियल्स यानी कि वैसे जीव, वैसे स्तनधारी जो पूरी तरह से विकसित बच्चे नहीं देते हैं और मार्सुपियल थैली में बच्चों को बाहर ला करके रखते हैं। तो ये क्या है, वे बच्चों को थैली में ले जाते हैं, जैसे कंगारू, ठीक है। चलिए देखिए कहा जा रहा है निम्न में से कौन सा जीव अंडज है, यानी कि अंडा देने वाला, ओविपेरस। देखिए ओविपेरस, यहाँ पर चूहा अंडा देता है क्या? नहीं, पूरा बच्चा जन्म देता है, गिलहरी भी बच्चा जन्म देता है, खरगोश भी बच्चा, लेकिन जो ये फ्रॉग है, जो ये मेढक है, ये अंडज है भाई साहब। क्या ये अंडज है? याद रखिएगा। और अगर बात करें फ्रॉड की, फ्रॉग की, तो इसे हाइबरनेशन मतलब ये शीत निद्रा में जाता है, और क्यों जाता है ये हम आपको बताते हैं आगे। देखिए चूहा, गिलहरी, खरगोश स्तनधारी वर्ग के जंतु हैं जो बच्चों को जन्म देते हैं, जबकि मेढक के द्वारा पहले अंडे दिए जाते हैं, जिनमें से जिनसे सर्वप्रथम टैडपोल उत्पन्न होता है। जो अंडे होते हैं उनमें से टैडपोल उत्पन्न होता है। टैडपोल यानी कि मेढक का जो अविकसित बच्चा होता है वो टैडपोल कहलाता है, और टैडपोल जब ट्रांस ट्रांसफॉर्म होता है उसका तो वो ये बनता है। देखिए डुगोंग किस जैव मंडल संरक्षण क्षेत्र का प्रमुख जीव है? डुगोंग। अच्छा, यहां पर बात कर रहे हैं डुगोंग की, तो डुगोंग को कहा जाता है जो आप आ, समुद्री गाय होता है ना, सी काव, समुद्री गाय कहा जाता है इसे। तो सी काव जो है ना, ये मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी, तो मन्नार की खाड़ी जो हिंद और प्रशांत महासागर, हिंद और प्रशांत महासागर का तटीय क्षेत्र में भी ये डुगोंग पाया जाता है। तो मन्नार की खाड़ी जैवमंडल क्षेत्र में का प्रमुख जीव आपका समुद्री गाय है। देखिए कौन निम्न में कौन सा निम्न में से कौन धानी प्राणी यानी मार्सुपियल का उदाहरण है? तो देखिए मार्सुपियल तो अभी हमने बताया, कंगारू है भाई साहब, कंगारू, ठीक है। चलिए इन जानवरों में से किसके जबड़े नहीं होते? अच्छा, जबड़े किसके नहीं होते? तो मैं आपको बताऊं कि जो साइक्लोस्टोमेटा, साइक्लोस्टोमेटा की बात करें तो इसके अंदर जितने भी जीव होते हैं साइक्लोस्टोमेटा, हम जब जंतु जगत का वर्गीकरण पढ़ेंगे तो वहां तो पढ़ेंगे ही, लेकिन यहां से आपको इतना याद रख लेना है जिससे कि आपका प्रश्न नहीं छूटेगा। अगर बात करें साइक्लोस्टोमेटा की तो उसके अंदर जितने भी जीव होते हैं, ठीक है, उसमें जबड़े नहीं पाए जाते, यानी कि जॉलेस होते हैं। क्या होते हैं? जॉलेस होते हैं। ऐसा इसका कुछ एग्जाम्पल याद रख लीजिए, लैम्प्रे, ठीक है, लैम्प्रे है, उसके बाद हे मछली है, ये सब इसके एग्जाम्पल हैं। किसके? साइक्लोस्टोमेटा के, जिसके जबड़े नहीं होते हैं, ठीक है, जबड़े नहीं होते। और याद रखिएगा इसका जो शरीर होता है ना, ईल मछली आपने देखा होगा, तो ईल मछली के जैसा स्ट्रक्चर होता है इन सारे साइक्लोस्टोमेटा के जीव का। अच्छा, इसमें से आपका क्या हो जाएगा? मिक्साइन। मिक्साइन जो है ये साइक्लोस्टोमेटा में आते हैं और इसका जबड़ा नहीं होता है, जॉलेस होता है, ठीक है। चलिए, किस संघ में जीवों के संयुक्त पैर होते हैं? देखिए अभी हमने कहा था ज्वाइंटेड लेग्स आर्थ्रोपोडा के का महत्वपूर्ण फीचर है, ठीक है, जिसमें आपका आर्थ्रोपोडा में क्या क्या आ जाता है भाई साहब, अभी हमने देखा था कि मकड़ी है, ठीक है, म, आपका मकड़ी है, झींगा मछली जिसे क्रेफिश कहा जाता है, सिल्वर फिश बोल लीजिए, बिच्छू बोल लीजिए, तितली बोल लीजिए, ये सब क्या है, आर्थ्रोपोडा के अंतर्गत आता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, जुगाली करने वाले जानवर यानी कि जो रुमिनेंट एनिमल्स होते हैं वो कौन सा है? तो देखिए मुर्गी, डंकी, घोड़ा, ये सब रुमिनेंट नहीं है, बल्कि गाय जो है ये रुमिनेंट जो भी जुगाली करने वाले जानवर है, गाय भैंस ये सब। मकड़ियां किस प्रजाति के अंतर्गत आती है? तो मकड़ियां आर्थ्रोपोडा के अंतर्गत आती हैं भाई साहब। चलिए, मकड़ी के जाले, मकड़ी के जाले जो होते हैं वो किसके बने होते हैं? तो आपको बता दें कि मकड़ी का जाला एक सिल्क रेशा का बना होता है। क्या होता है? इसका बना होता है, जो प्रोटीन के बने प्राकृतिक फाइबर हैं, ठीक है। चलिए, आगे देखते हैं, निम्न में से, निम्न विकल्पों में से कौन सी मछली है? अच्छा, मछली, जेलीफिश क्या मछली है? जैसा कि हमने आपको बताया कि बहुत सारे मछलियों का नाम आपको मछली जैसा लगेगा, लेकिन वो मछली नहीं है। वास्तव में वो मछली ग्रुप में नहीं रखा जाता, पिसेस ग्रुप में नहीं रखा जाता, मत्स्य वर्ग में नहीं रखा जाता। तो जेलीफिश जो है ये इस तरह का कुछ आपने देखा भी होगा, ठीक है, टेंटेकल्स होते हैं उसमें, ठीक है। तो ये जो जेलीफिश है इसे निडेरिया, निडेरिया संघ में रखा जाता है, निडेरिया फाइला में रखा जाता है, ये मछली ग्रुप में नहीं है, ठीक है। तो जेलीफिश, लॉबस्टर भी मछली नहीं है, वेल एक स्तनधारी है, मेमेलिया है जी, जलीय स्तनपायी कहा जाता है इसे, वेल को। अच्छा, सालमन जो है ये पीसेस ग्रुप का है, मत्स्य ग्रुप का प्राणी है, याद रखिएगा। चलिए, जेलीफिश किस संघ का उदाहरण है? तो जेलीफिश निडेरिया संघ का उदाहरण है, ये हमने देखा अभी, जेलीफिश निडेरिया संघ का उदाहरण है। देखिए अभी हमने निडेरिया तो देख लिया, प्रोटोजोआ भी देख लिया, पोरीफेरा भी देख लिया, लेकिन टीनोफोरा याद रखिएगा, ये जो टीनोफोरा है ना, जैसे पोरीफेरा देखा तो टीनोफोरा है ना, इसका जो जीव होते हैं वो पूरी तरह से लगभग मैक्सिमम जीव जो होता है ना पारदर्शी होता है, मतलब ट्रांसपेरेंट होता है, आपको उसके अंदर का स्ट्रक्चर दिख जाएगा, ठीक है, आपको उसके अंदर का स्ट्रक्चर दिख जाएगा, ठीक है। और आ, इसका कुछ एग्जाम्पल आप याद रख लीजिएगा कि एक कॉम्ब जेली करके आता है, कॉम्ब जेली समुद्र में, समुद्री, उसके बाद समुद्री अखरोट भी कहा जाता है, एक समुद्री अखरोट टीनोफोरा के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। चलिए, केकड़े, केकड़े किस प्रजाति के अंतर्गत आते हैं? तो केकड़े जो हैं ये हमने कहा ये मोलस्का के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत? मोलस्का के अंतर। केकड़े जो हैं ये मोलस्का नहीं, ऑर्थोपोडा के अंतर्गत। किसके अंतर्गत? ऑर्थोपोडा, क्योंकि आप देख, आपने देखा होगा केकड़े में ज्वाइंटेड लेग्स होते हैं, ठीक है, ज्वाइंटेड लेग्स होते हैं केकड़े में, तो ये आता है आपका ऑर्थोपोडा के अंतर्गत, ठीक है। चलिए, एड्स, एडमसिया और पेनेट्यूला, एडमसिया और पेनेट्यूला किस संघ के उदाहरण हैं? तो देखिए अगर बात करें एडमिसिया पेनेट्यूला जो कि समुद्री एनिमोन कहा जाता है, समुद्री पिच कहा जाता है पेनेट्यूला को, तो ये सिलेंट्रेटा संघ के उदाहरण हैं। किसके? सिलेंट्रेटा संघ के उदाहरण हैं, याद रखिएगा, सिलेंट्रेटा संघ के उदाहरण है। अच्छा, एस्केलमिन्थीज के बारे में अगर आपसे पूछा जाए कि एस्केलमिन्थीज संघ में कौन कौन से जीव आते हैं, तो आपको याद रखना है कि एस्केलमिन्थीज संघ में जो जीव आते हैं वो कैसे थोड़े लंबे होते हैं और बेलनाकार होता है, ठीक है, याद रखिएगा। और इसमें, इसमें जो जीव आते हैं याद रखिएगा, एस्केरिस का नाम आपने सुना होगा, जिसे गोल कृमि कहा जाता है, थ्रेड वर्म, बुचेरेरिया, ये सब जो है एस्केलमिन्थीज के अंतर्गत आता है, ठीक है, बुचेरेरिया, थ्रेड वर्म, एस्केरिस, ठीक है, एनेलिडा तो केचुआ जोक हो गया, ऑर्थोपोडा तो आपने जान ही लिया, केकड़ा हो गया, आ, आ, मकड़ी हो गया, मक्खी हो गया, बिच्छू हो गया, तितली हो गया, झींगा मछली हो गया, ये सब, ठीक है। चलिए, किस जलीय जानवर में पीछे चलने वाले टेंटेकल्स होते हैं? कहा जा रहा है किस जलीय जानवर में पीछे चलने वाले टेंटेकल्स होते हैं जिसके सहारे वो चलता है। तो देखिए समुद्री घोड़ा में तो टेंटेकल्स नहीं होता, तारा मछली में भी टेंटेकल्स नहीं होता, स्टारफिश मूंगा में भी नहीं, बल्कि ये जेलीफिश अभी हमने कहा इस तरह से दिखाया था जो कि निडेरिया संघ में आता है, इसमें टेंटेकल्स होते हैं। क्या होता है? टेंटेकल्स होते हैं, याद रखिएगा, सिलेंट्रेटा या निडेरिया।
संघ के जंतुओं में टेंटेकल्स होते हैं जिनमें निमेटोसाइट्स कोशिकाएं होती हैं। उनके टेंटेकल्स में निमेटोसाइट कोशिकाएं होती हैं जो शिकार को पकड़ने व सुरक्षा में सहायक होते हैं। अच्छा, निडेरिया संघ के ग्रुप जो उदाहरण है उसमें आपका हाइड्रा है, ओबिलिया है, फाइलेसिया है, जेलीफिश, ये सब आपका निडेरिया यानी कि सिलेंट्रेटा में आता है। किसमें? सिलेंट्रेटा में आता है। निडेरिया में, सिलेंट्रेटा में ये सब आता है, याद रख लीजिएगा, ठीक है। निडेरिया में, सिलेंट्रेटा में ये सब आता है, ठीक है। तो चलिए अब देखिए यहाँ पर बात करें हाइड्रा, ओली, ओबिलिया, फाइलेसिया, जेलीफिश, ये सब निडेरिया में। अगर बात करें हाइड्रा में जो प्रजनन होता है ये अलैंगिक विधि से होता है और इसके प्रजनन को क्या नाम दिया जाता है? मुकुलन यानी कि बडिंग के द्वारा। किसके द्वारा? बडिंग के द्वारा। मछलियों का शरीर, मछलियों के शरीर का कौन सा भाग उन्हें जल के अंदर दिशा परिवर्तन एवं संतुलन बनाए रखने में सहायता करते हैं? देखिए मछलियों का शरीर का जो पंख यानी कि फिन्स और जो पीछे का टेल होता है ये उसको जल के, जल के अंदर उसके दिशा परिवर्तन और उसमें संतुलन बनाए रखने में सहायता करता है, ठीक है। हाइड्रा में किस प्रकार का प्रजनन होता है? तो हाइड्रा में बडिंग यानी कि मुकुलन होता है। देखिए हाइड्रा में क्या होता है, पहले इस तरह से ये क्या करेगा, कुछ इसमें एक बड्स जैसा एक कली निकलेगा, फिर उसके बाद धीरे धीरे वो, वो डेवलप करेगा और वो टूट करके फिर एक दूसरा प्रजाति बन जाएगा, मतलब पूरी तरह से इस तरह से होता है, ठीक है। चलिए निम्न में से कौन सा जानवर बिल या मांद में रहता है? देखिए अगर कछुआ की बात करें, ऑक्टोपस की बात करें, मगरमच्छ की बात करें तो ये बिल या मांद में नहीं रहता है, ठीक है। खरगोश जो है बिल या मांद में रहता है और याद रखिएगा खरगोश अपने से बिल नहीं बनाता, किसी दूसरे के बनाए हुए बिल में ये जा करके सेफ रहने की कोशिश करते हैं। देखिए अगर बात करें ऑक्टोपस की तो ऑक्टोपस मोलस्का के अंतर्गत आता है, डेविल फिश भी इसे कहा जाता है, मगरमच्छ रेप्टिलिया में आता है, रेप्टाइल्स में, और चार चेम्बर्ड, फोर चेम्बर्ड ये रेप्टाइल्स है, ठीक है, याद रख लीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं निम्न में से कौन सर्वाधिक दीर्घायु है। अगर बात करें कछुआ की, ये 200-300 साल जी जाता है तो ये सबसे दीर्घायु है। अगर बात करें हाथी की तो नब्बे, अस्सी नब्बे एक साल ये जीता है, ठीक है। चीता 30-40 साल, बाज वही बाज जो है देख लीजिए यहाँ पर कितना साल इसका उम्र है, तो 100 वर्षों तक, ठीक है, 100 वर्षों तक। चलिए आगे देख लेते हैं, कहा जा रहा है कि किस सरीसृप यानी कि रेप्टाइल्स के चार हृदयी कक्ष होते हैं भाई साहब, तो ये आपका मगरमच्छ है, मगरमच्छ। चलिए आगे देखते हैं मछली के समूह को क्या कहा जाता है। देखिए मछली का जो समूह होता है, जो मछलियां आपने देखा होगा नेशनल ज्योग्राफी या फिर वर्ल्ड डिस्कवरी वगैरह चैनल पर, मछलियां समुद्र के अंदर एकदम पूरा इस तरह से एक एकदम ग्रुप में एकदम बहुत ज्यादा, तो इस ग्रुप को कहा जाता है क्या? ग्रुप को कहा जाता है सोल। क्या कहा जाता है? सोल या फिर स्कूल कहा जाता है, याद रखिएगा सोल या फिर स्कूल कहा जाता है। डॉल्फिन, सिंसुमार, वेल मछलियों को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है सेटासिन। याद रखिएगा डॉल्फिन हो गया, सिंसुमार हो गया, वेल मछलियां, ये सब जलीय स्तनपायी हैं, एक्वेटिक मेमेल्स हैं, ठीक है, और इसे सेटासिन, सेटासिन कहा जाता है। क्या? सेटासिन कहा जाता है, याद रखिएगा।
मीठे पानी की एक स्वस्थ मछली को खारे पानी में रखा जाए तो उसके संभावित परिणाम क्या होंगे? देखिए, अगर मीठे पानी की एक स्वस्थ मछली को खारे पानी में रख जाए, रख दिया जाए तो वो डिहाइड्रेट हो जाएगा, ठीक है, वो डिहाइड्रेट हो जाएगा, वो वहां पर उस वातावरण को, उस एनवायरनमेंट को वो एक्सेप्ट नहीं कर पाएगा, डिहाइड्रेटेड हो जाएगा और जल की कमी से वो निर्जलीकृत होकर मर जाएगी, ठीक है, याद रखिएगा। क्योंकि चलिए आगे देखिए, इनमें से किस बीमारी को मायोपिया कहा जाता है। देखिए, अगर हम आपको दृष्टि दोष के बारे में बात करें, जब आई विजन आप पढ़ेंगे तो वहां से पता चलेगा, लेकिन यहां पर बताएं कि दृष्टि दोष जो होता है, एक होता है निकट दृष्टि दोष और एक होता है दूर दृष्टि दोष। तो जो दिखता है वही होता है। अगर आपको निकट दृष्टि दोष में निकट दिखेगा, दूर नहीं दिखेगा। दूर दृष्टि दोष में दूर दिखेगा, निकट नहीं दिखेगा। जो दिखता है वही होता है। अगर मायोपिया की बात करें तो मायोपिया को निकट दृष्टि दोष कहा जाता है। इसमें आपको निकट दिखेगा, दूर नहीं दिखेगा, ठीक है। चलिए, मायोपिया निम्न में से किस अंगों में से प्रभावित करता है? तो ये तो करता है किसी आंख को करता है, सीधी सी बात। एक स्तनपायी में गैसों का आदान आदान प्रदान कहाँ होता है? देखिए, अगर बात करें गैसों के आदान प्रदान की तो आप हमारा क्या होता है, लंग्स होता है, ठीक है। तो लंग्स में बहुत सारे, लंग्स में बहुत सारे एल्वियोली होते हैं, लंग्स में बहुत सारे एल्वियोली होते हैं और इसी वायु कोष्ठक में क्या होता है, गैसों का आदान प्रदान, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का आदान प्रदान होता है और फेफड़ों में लगभग 15 करोड़ वायु कोष्ठक होते हैं। अगर आपको स्वस्थ लंग्स रखना है तो आपको क्या करना होगा कि जो कार्बन मोनोऑक्साइड जो रिलीज करता है उस टाइप के चीज़ों से दूर रहना होगा, ठीक है। जैसे सिगरेट हो गया या फिर जो धुआं वगैरह उठता है उसे दूर रहना होगा, या फिर अपने घर द्वार को अच्छे से साफ करना होगा, क्योंकि अगर गंदा रहा तो रेडन जमा हो जाएगा और रेडन जमा हुआ तो लंग कैंसर का खतरा हो जाता है, ठीक है। निम्न में से कौन सा जानवर स्तनपायी है? देखिए, कौन सा जानवर स्तनपायी है? तो एनिलिडा तो स्तनपायी नहीं है, कछुआ तो स्तनपायी नहीं है, बुलफ्रॉग तो वेल है स्तनपायी, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए, वेल जो है सीधे विकसित बच्चों को जन्म देती है, याद रखिएगा, वेल सीधे विकसित बच्चों को, मतलब कि ये एक यूथीरिया है, ठीक है, यूथीरिया। अश्रु ग्रंथि यानी कि लेक्राइमल ग्लैंड्स जो होता है वो कहाँ स्थित होता है? तो लेक्राइमल ग्लैंड्स ये नेत्र गुहा में स्थित होता है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। कहा जा रहा है जलीय जीवाणुओं का खाद्य स्रोत क्या है? देखिए, जलीय जीवाणु for the aquatic organism the source of feed is क्या होता है? देखिए, ये जो फाइटोप्लैंक्टन होता है ना, हम आपको आगे फाइटोप्लैंक्टन पढ़ाएंगे, एक्वाप्लैंक्टन, जू प्लैंक्टन, जब एनवायरनमेंट पढ़ाएंगे वहां पर, ठीक है। तो जो फाइटोप्लैंक्टन होता है वो वाटर के सरफेस पे, वाटर के सरफेस पे ऐसे जीव जो फ्लोट करते रहते हैं, ठीक है, ऐसे सूक्ष्म जीव जिसे कहा जाता है फाइटोप्लैंक्टन। तो जलीय जीव का ये भोज है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए, कहा जा रहा है निम्न में से कौन सी सबसे बड़ी ज्ञात कोशिका है? सबसे बड़ी ज्ञात कोशिका अगर बात करें माइकोप्लाज्मा, ये सबसे बड़ी, सबसे छोटी ज्ञात कोशिका है, ठीक है। और शुतुरमुर्ग का जो अंडा होता है, जो ऑस्ट्रिच एग्स होते हैं, वो सबसे बड़ी कोशिका होती है, याद रखिएगा, ठीक है।
पक्षियों के वैज्ञानिक अध्ययन को ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है, फलों के अध्ययन को पोमोलॉजी कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए सबसे लंबे पंख फैलाव वाला विशालतम समुद्री पक्षी निम्न में से कौन सा है? तो याद रखिएगा सबसे लंबे फंग यानी कि पंख फैलाव विंग स्पैन करने वाला विशालतम समुद्री पक्षी है आपका वांडरिंग अल्बाट्रोस। कौन है? वांडरिंग अल्बाट्रोस। देखिए ऐसे यहाँ पर बहुत सारे प्रश्न आपको मिलेंगे जो कि आपको परीक्षा में मतलब तेल निकाल देगा, ठीक है। निम्न में से कौन सी न उड़ सकने वाली चिड़िया है? तो यहां पर बात करें मोर, मुर्गी सारा सब उड़ता है, लेकिन कीवी जो न्यूजीलैंड में पाया जाता है वो नहीं उड़ता, ठीक है। चलिए लाल कृमि यानी कि रेड वर्म, रेड वर्म जो है, इस रेड वर्म में कौन किस नामक की जो है कौन सा एक संरचना पाया जाता है जो उनका भोजन पीसने में उनकी सहायता करता है? तो जो रेड यानी कि पक्वाशय नाम का एक संरचना होता है जो उनके भोजन को पीसने में क्या करता है, सहायता करता है। तो रेड वर्म क्या हो गया? रेड वर्म का वैज्ञानिक नाम भी याद रख लीजिएगा, इसीनिया फैटिडा। क्या? इसीनिया फैटिडा, और यह केचुए की भांति एनिलिडा की एक प्रजाति है रेड वर्म, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, निम्न में से किस नेत्र विकार को लेजी आई कहा जाता है? लेजी आई कहा जाता है एम्ब्लियोपिया को। क्या कहा जाता है? एम्ब्लियोपिया को लेजी आई कहा जाता है। लेजी आई से जो ग्रसित बच्चे होते हैं वो जन्म से सात वर्ष तक की आयु में ज्यादातर होते हैं, ठीक है। अमीबा अपना भोजन कहाँ पचाता है? अगर बात करें अमीबा की तो ये प्रोटोजोआ के अंतर्गत आता है, प्रोटिस्टा संघ में। और अमीबा में आपने देखा होगा कि ये सीडोपोड्स होते हैं यानी कि झूठा पैर। अब ये झूठा पैर जैसे ही किसी खाना को देखेगा तो इस तरह से ये झूठा पैर के थ्रू चलेगा और इस तरह से इसके पास आएगा, अपना माहौल बनाएगा और उसके बाद धीरे धीरे इसको गपक लेगा, ठीक है। फिर ये इसको पचाएगा कहां पर? तो पचाता है ये इसको वैक्यूल में यानी कि खाद्य धानी में पचाता है, ठीक है, फूड वैक्यूल में पचाता है, ठीक है। चलिए देखिए यहां पर क्या कहा जा रहा है कि अमीबा अपना भोजन खाद्यधानी यानी कि फूड वैक्यूल में पचाता है, वे स्थायी रचनाएं नहीं होती, सीधी बात है। प्रत्येक खाद्यधानी भोजन अंतर्ग्रहण के रूप फलस्वरूप बनती है, ठीक है, और इसमें उपस्थित भोजन का पाचन होने के बाद यह फटकर समाप्त हो जाती है, ठीक है। चलिए पैरामीशियम, पैरामीशियम किसके द्वारा प्रजनन करता है? तो पैरामीशियम जो है ये द्विखंडन यानी कि बाइनरी फिजन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, सॉरी, और ये बाइनरी फिजन के द्वारा क्या करता है, अपना प्रजनन करता है। पैरामीशियम का आकार चप्पल के आकार का होता है, ये प्रोटोजोआ के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो ये इस तरह से बाइनरी फिजन के द्वारा करता है। ऑक्टोपस किस प्रजाति के अंतर्गत? तो मोलस्का के अंतर्गत आता है, कितना बार बताया जाए, ठीक है। चलिए निम्न में से किस प्रकार के जीवों में खुला परिसंचरण तंत्र होता है? खुला परिसंचरण तंत्र होता है आपका मोलस्का में, ओपन परिसंचरण। अभी हमने आपको बताया था मोलस्का में खुला परिसंचरण तंत्र, साथ ही साथ ऑर्थोपोडा में खुला परिसंचरण तंत्र होता है, याद रख लीजिएगा। ऑर्थोपोडा में खुला परिसंचरण तंत्र, मोलस्का में खुला परिसंचरण तंत्र याद रखिएगा, ठीक है। लेकिन एनालिड्स हो गया, जो नेमेटोडा है, बर्ड्स है, इसमें खुला परिसंचरण तंत्र नहीं होता है। मोलस्का के मुंह पर एक रेती के जैसा छिलने वाला अंग होता है जिसे रेड्यूला कहा जाता है, याद रखिएगा। मोलस्का संघ के जो जीव होते हैं उसके मुंह पर रेती के जैसा छीलने वाला अंग होता है जिसे क्या कहा जाता है, रेडुला। और ये इसी रेती के जैसा छीलने वाले अंग से क्या करता है, खुरच खुरच कर अपना खाना खाता है, ठीक है।
निम्न में से किसमें वाहिकीय परिसंचरण प्रणाली होता है? वाहिकीय परिसंचरण प्रणाली किसमें होता है भाई साहब? तो ये होता है आपका तिलचट्टा, झींगा, यानी कि ओपन परिसंचरण तंत्र। वाहिकीय का मतलब क्या? ओपन परिसंचरण तंत्र, खुला परिसंचरण तंत्र, याद रखिएगा, जिसमें ऑर्थोपोडा अभी हमने देखा, ऑर्थोपोडा तो ऑर्थोपोडा के अंतर्गत खुला परिसंचरण तंत्र होता है, वही तिलचट्टा भी ऑर्थोपोडा से है तो खुला परिसंचरण तंत्र होगा। उसके साथ ही अगर मोलस्का का कोई जीव दिख जाए तो फटाक ले बोल दीजिएगा ये ओपन परिसंचरण तंत्र होगा, इतना आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। टिड्डा का कान उसके पैरों पर स्थित होता है, याद रखिएगा जो टिड्डा होता है ना उसका कान आ, हमारे जैसे आ, माथे या सिर पे नहीं होता, उसका पैरों पे होता है, याद रखिएगा। और ये कान जो होता है ना वास्तविक कान नहीं है, पूरी तरह से विकसित कान नहीं है, याद रखिएगा। ये बस दे दिया गया है कि किसी भी साउंड को ये क्या करे, उसको एक्सेप्ट कर पाए, उसको सेंस कर पाए, इसलिए वहां पर एक झिल्ली जैसा, मेम्ब्रेन जैसा स्ट्रक्चर होता है जिसे कहा जाता है टिम्पैनम, याद रखिएगा टिम्पैनम कहा जाता है। एक तितली यानी कि बटरफ्लाई का कायांतरण का तीसरा चरण क्या है? तो अगर एक तितली जो होता है, एक बटरफ्लाई जो होता है, सबसे पहला चरण उसका क्या है? एग है। एग से वो निकलता है तो वो बनता है आपका लार्वा, जिसे कि कैटरपिलर भी कहा जाता है। लार्वा के बाद आता है उसका चरण प्यूपा, और प्यूपा के बाद एक एडल्ट तितली पूरी तरह से बन करके तैयार हो जाता है। अच्छा, ये तो तितली की बात हो गई, तो याद रखिएगा प्यूपा इसका तीसरा चरण है, ठीक है। तीसरा चरण, डॉल्फिन की सबसे बड़ी प्रजाति का नाम ऑर्का है, जिसे क्या कहा जाता है? तो इसे किलर व्हेल भी कहा जाता है। देखिए डॉल्फिन की सबसे बड़ी प्रजाति का नाम ऑर्का है, जिसे कि किलर व्हेल भी कहा जाता है, याद रख लीजिएगा किलर व्हेल। डॉल्फिन तथा व्हेल दोनों ही जलीय स्तनधारी जंतु हैं, सीधी बिल्कुल सही बात है, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इसे किलर व्हेल भी कहते हैं क्योंकि यह व्हेल से काफी समानता रखती है। मिथुन नाम का पशु नस्ल किस राज्य में पाया जाता है? तो याद रखिएगा ये अरुणाचल प्रदेश में मिथुन नाम का एक आ, क्या होता है, पशु पाया जाता है। ये एक पहाड़ी इलाकों में पाया जाता है, एक तरह से बोल सकते हैं आपको इसे गाय कह सकते हैं, अर्ध जंगली गाय है, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। कहा जा रहा है कि डीएनए का पूर्ण रूप क्या है? तो डीएनए का पूर्ण रूप है डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। डीएनए का स्ट्रक्चर आपने देखा होगा, डबल स्ट्रैंडेड दो रस्सी वाला स्ट्रक्चर होता है। तो ये रस्सियां जो होती है ना डीएनए का, ये किससे बना होता है? पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन का होता है। देखिए डीएनए क्या है? एक पॉलीमर है। किसका पॉलीमर है? न्यूक्लियोटाइड का। और न्यूक्लियोटाइड में क्या क्या पाए जाते हैं? फास्फोरस पाया जाता है, शुगर पाया जाता है और एक नाइट्रोजनस बेस पाया जाता है, नाइट्रोजनस बेस। अब ये जो दो रस्सियां जो देख रहे हैं आप, ये रस्सी, ये रस्सी बना होता है फास्फोरस और शुगर का, और उसके बीच जो ये डंडा देखते होंगे, ये डंडा बनता है किसका? नाइट्रोजनस बेस, यानी कि एडेनिन, थायमीन, साइटोसिन और गुआनिन। अगर इस थायमीन के जगह आपने यूरेसिल रख दिया तो ये डीएनए आरएनए हो जाएगा। यहां तक अगर आपको समझ में आता है तो ठीक है। अच्छा, शुगर की बात करें तो डीएनए के अंदर डीऑक्सीराइबोज शुगर होता है, यानी कि राइबोज शुगर तो होगा ही होगा, और आरएनए के अंदर राइबोज शुगर होता है। तो अगर राइबोज शुगर के से एक ऑक्सीजन निकाल दिया जाए तो ये डीऑक्सी हो जाएगा, यानी कि डीएनए हो जाएगा, और अगर एक ऑक्सीजन डाल दिया जाए तो ये राइबोज होगा, राइबोज शुगर हो जाएगा, जो कि पांच कार्बन वाला शुगर होता है, पेंटोज शुगर होता है। इतना अगर जानकारी है तो चलिए आगे देखिए, कहा जा रहा है रोडेंसिया स्क्यूरस, रोडेंसिया स्क्यूरस जो है ये गिलहरी का साइंटिफिक नाम है। रोडेंसिया स्क्यूरस गिलहरी का साइंटिफिक नाम है। बहुत सारे एग्जाम में जो है कि साइंटिफिक नेम पूछ लिया जाता है। क्या साइंटिफिक नाम पूछ लिया जाता है कि बताइए इसका साइंटिफिक नाम क्या होगा। तो अगर आपको कुछ कुछ नाम याद रखने, जैसे कि मनुष्य का साइंटिफिक नेम ह्यूमंस का होमोसेपियंस, गाय का क्या होता है बॉस टोरस होता है, बिल्ली का क्या होता है फेलिस कैटस होता है, कुत्ता का क्या होता है कैनिस कैनिस लप्स फैमिलियरीज होता है, जो मक्खियां होती हैं घरेलू वो उसको मस्का डोमेस्टिका कहा जाता है, ठीक है। बाघ को कहा जाता है पेंथेरा टिग्रिस, आम को कहा जाता है मैंगीफेरा इंडिका, धान को ओराइजा सेटिवा। तो ये सब याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, वृद्धि और विकास की प्रक्रिया के दौरान निम्न में से कौन सा कीट का अंतिम चरण है? तो देखिए कीट का अंतिम चरण जो एडल्ट चरण होता है वो इमागो है। शुरुआत में क्या होता है, एग होता है, एग के बाद आपका लार्वा होता है, लार्वा के बाद प्यूपा और लास्ट में इमागो होता है, यानी कि एडल्ट चरण आता है, ठीक है। अब हम देखेंगे जंतु विज्ञान से संबंधित ऐसे प्रश्नों को जो कि बहुत बार एग्जाम में आपको फंसा सकते हैं, विविध है, मिसलेनियस है, ऐसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो यहां पर हम इसे डिटेल में देखते हैं। चलिए, नर मच्छर, सबसे पहला प्रश्न क्या है, नर मच्छर अपना भोजन कहां से ग्रहण करते हैं? देखिए अगर बात करें नर मच्छर की, मेल मॉस्किटोज की, तो ये बेचारे बहुत सीधे साधे चुपचाप रहने वाले हैं। ये खून नहीं चूसता है। खून कौन चूसती है? मादा। खून कौन चूसती है? महिलाएं, ठीक है। तो महिलाएं फीमेल मॉस्किटोज जो होती हैं वो खून चूसती हैं, वो आपको काटती हैं, याद रखिएगा। नर मच्छर बेचारे के पास तो जबड़ा ही नहीं होता काटने के लिए, मैंडिबल्स ही नहीं होते हैं, तो ये आपको कैसे आपके अंदर वो अपना सुंग डालेगा, उससे खून चूसेगा? नहीं। तो नर मच्छर अपना भोजन जो प्राप्त करता है वो पौधों के रस से बेचारा कर लेता है, ठीक है। तो आप नर मादा मच्छर नर मच्छर में तो डिफरेंस नहीं कर पाते, आप उसको भी धकेल देते हैं, कभी उसको भी पेल देते हैं, ठीक है। तो नर मच्छर अपना भोजन कहाँ से ग्रहण करते हैं? तो पौधों के रस से, ठीक है, पौधों के रस से, ठीक है, याद रखिएगा। नर मच्छर में मैंडिबल्स नहीं हुए, नर मच्छर में मैंडिबल्स नहीं होते हैं, ठीक है। अतः यह मुख उपांगों को त्वचा में चुभोकर रुधिर पान नहीं कर सकता, ठीक है, रुधिर पान नहीं कर सकता। यह अपना निर्वाह पौधों व फूलों के रस से ही करता है। कहां से? पौधों व फूलों के रस से ही करता है। रुके हुए पानी में मादा मच्छर अंडे देती है और मनुष्य का रक्त पीती है। देखिए मानव का सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? यहां पर कहा जा रहा है अंग, यानी कि ऑर्गन कहा जा रहा है, और मानव का सबसे बड़ा अंग है त्वचा, स्किन, ठीक है। और अगर ग्लैंड की बात करें तो मानव का सबसे बड़ा ग्लैंड है लीवर, दूसरा सबसे बड़ा ग्लैंड पैंक्रियाज है भाई साहब, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
निम्न में कौन सा मानव शरीर का एक अवशेषी अंग नहीं है? देखिए यहां पर प्रश्न को जो पूछा गया, अगर यहां पूछा जाता कि कौन सा अवशेषी अंग है तो फिर सही था, क्योंकि अक्ल की दाढ़ जो विजडम टीथ है ये अवशेषी अंग है। क्या है? अवशेषी अंग है, बाद बाकी कोई भी अवशेषी अंग नहीं, सारे का सारे का यूज होता है, ठीक है। तो विजडम टीथ जो होता है ये अवशेषी अंग होता है, इसीलिए ये स्टार मार्क्ड कर दिया गया। चलिए अगर बात करें दांतों की, तो मनुष्य के दांत कितने? इंसाइजर, कैनाइन, इंसाइजर यानी कि कृंतक कहा जाता है शायद, कैनाइन, रदनक, मोलर, प्रीमोलर, अग्र चवर्णक और मोलर चवर्णक। देखिए मोलर जो होता है, जो लास्ट का चवर्णक होता है, ये तीन जोड़ी ऊपर तीन जोड़ी नीचे, तो कितना हो गया? तो ये होता है ऊपर छह नीचे छह, मतलब बारह नंबर होता है ये मोलर का, ठीक है। तो मोलर का जो सबसे लास्ट वाला जोड़ी होता है ना, तो थर्ड पेयर होता है, इसे कहा जाता है विजडम टीथ, और ये, आ, ये एक तरह से अवशेषी अंग है। देखिए मानव शरीर में सौ से अधिक अवशेषी अंग है, जिसमें कि आपका जब हम पढ़ेंगे डाइजेस्टिव सिस्टम को, जैसे आपने, आपने हम, हमने बताया भी है, ठीक है, यहाँ पर एनालिसिस में, तो देखिए जो लार्ज इंटेस्टाइन होता है इसके तीन पार्ट होते हैं, सीकम होता है, कोलन होता है और रेक्टम होता है। इस सीकम से एक अंग जुड़ा होता है जिसे कि अवशेषी अंग कहा जाता है, जिसको अपेंडिक्स कहा जाता है सीकम से, तो वो भी एक अवशेषी अंग है। साथ ही साथ सौ से अधिक अवशेषी अंग होते हैं, जिसमें आपका आंखों की नेत्र, नेत्रों में प्लीका सेमी सेमिलुनेरिस, कर्ण पल्लवों की पेशियां, त्वचा के बाल, ये भी अवशेषी हैं, इसको भी हटा दिया जाता है, कोई फर्क आपको पड़ता है क्या? नहीं। देखिए पुच्छ कशेरुकाएं अर्थात कोक्सिस्क, ये सब आपका अपेंडिक्स, ये सब क्या है? अवशेषी अंग है। वर्णांधता हमारे शरीर की किस कोशिका की गड़बड़ी के कारण होता है? तो देखिए वर्णांधता यानी कि कलर ब्लाइंडनेस। अब कलर ब्लाइंडनेस से पीड़ित व्यक्ति किसी खास कलर को नहीं पहचान पाते हैं, ठीक है, किसी खास कलर को वो नहीं पहचान पाते, तो इसका सीधा सा ये रीजन है कि इसके कोन सेल्स में गड़बड़ी होती है। आंखों का जो कोन सेल होता है, जो कोन सेल यानी कि शंकु कोशिका होती है, वो रंगों में डिफरेंशिएट करता है, लाल है, हरा है, पीला है। अगर आप कर पाते हैं तो आपको वर्णांधता नहीं है, कलर ब्लाइंडनेस नहीं है। लेकिन जो बेचारा नहीं कर पाता उसे कलर ब्लाइंडनेस है, और कलर ब्लाइंडनेस में भी क्या है, उसके पास कोन सेल्स में गड़बड़ी है, ठीक है, आंखों के कोन सेल में गड़बड़ी है। और याद रखिएगा ये जो कोन सेल है, ये जो कलर ब्लाइंडनेस है, ये एक अनुवांशिक बीमारी है, जेनेटिक डिजीज है, ठीक है। लेकिन इसका जो वाहक होता है, इसका जो कैरियर होता है, ये फीमेल्स होती हैं, माताएं होती हैं। चलिए महिलाओं में गर्भाशय, महिलाओं में गर्भाशय कितना होता है? एक होता है, कोई तो इसमें दो, दो राय नहीं है। यूटेरस जो होता है एक होता है। त्वचा की सबसे बाहरी परत होती है एपिडर्मिस, ठीक है, याद रखिएगा एपिडर्मिस में चार पांच लेयर पाया जाता है, और सबसे इंटरनल लेयर जो है वो डर्मिस होता है, ठीक है, डर्मिस, याद रख लीजिएगा इस बात को।
आगे देखिए कहा जा रहा है कि निम्न में से कौन सी मिश्र धातु का प्रयोग, कौन सा एलॉय का प्रयोग किया जाता है आमतौर पर जनरली किसके लिए, जो दांतों में जब दांत कभी किसी का बाहर हो जाता है या फिर किसी कारण से डिफॉर्म लगने लगता, अच्छा नहीं लगता, तो वो क्या करता है, दांतों को एक शेप देता है। जब शेप देता है तो तार ब्रैकेट जो वहां लगाए जाते हैं वो कौन से मिश्र धातु से बना होता है, याद रखिएगा वो बना होता है निटिनॉल का। किसका? निटिनॉल का बना होता है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए देखिए कहा जा रहा है मानव शरीर में सबसे लंबी नस कौन सी है, तो याद रखिएगा सफेनस नस जो होता है, ग्रेट सफेनस वेन जो होता है मानव शरीर की सबसे बड़ी नस है, ठीक है। चलिए मानव शरीर में सबसे लंबी मांसपेशी क्या है, तो मानव शरीर की सबसे लंबी मांसपेशी है सरटोरियस मांसपेशी। कौन सा भैया? सरटोरियस मांसपेशी मानव शरीर की सबसे लंबी मांसपेशी है। क्या समझ में आया? सरटोरियस मांसपेशी। देखिए यहां पर कहा जा रहा है ओटो राइनो ओटोराइनो लेरिंगलो, लेरिंग, लेरिंगोलॉजी, ओटोराइनो लेरिंगोलॉजी, ओटोराइनो लेरिंगोलॉजी। तो इसके अंतर्गत, इसके अंतर्गत जो है मानव शरीर के कान नाक गला, क्या कान नाक गला का स्टडी किया जाता है, उसके ट्रीटमेंट को लेकर के ओटोराइनोरिंगोलॉजी के अंतर्गत इसका ट्रीटमेंट किया जाता है। जब आपने सुना होगा ईएनटी स्पेशलिस्ट यानी कि ईयर नोज थ्रोट, तो इसके ये जो इस जिसके अंतर्गत ये स्टडी किया जाता है उसे ओटोराइनोरिंगोलॉजी कहा जाता है, ठीक है। चलिए रेशम कीट जो होता है ना भाई साहब, जो सिल्क वर्म होता है उसका जो लाइफ साइकिल होता है, जो जीवन चक्र होता है, तो कहा जा रहा है कि किस चक्र में, किस स्टेज में वो कमर्शियल तंतु पैदा करता है। वाणिज्यिक प्रयोग का जो तंतु होता है, जो रेशम का जो धागा होता है, वो किस चरण में पैदा करता है, तो वो प्यूपा, प्यूपा में, प्यूपा में करता है, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए जैसे कि सबसे पहला क्या होगा, एग हो जाएगा, अंडा हो जाएगा, उसके बाद हमने बताया आपको लार्वा है, लार्वा, उसके बाद आपका क्या है, प्यूपा है, और लास्ट में इमागो है। देखिए कहा जा रहा है निम्न में से किसके लिए एक बीटी बीज भी विकसित किया गया है। बीटी बीज बायोलॉजिकल ट्रांसफॉर्म्ड, बायोलॉजिकल ट्रांसफॉर्म बीज यानी कि सीड जो है, आपने सुना होगा कि अगर मानव में जो डीएनए होता है, ठीक है, डीएनए का जो एक सेगमेंट होता है इसे जीन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जीन। अब इस अगर आपको मानव के गुणों, गुणों में चेंज करना है या उसके गुणों में कुछ मॉडिफाई करना है तो आपको क्या करना होगा, जो ये जेनेटिक कोड में चेंज करना होगा, जीन में चेंज करना होगा, और इस जीन में चेंज करके आप उसमें चेंज कर सकते हैं जिसे कि जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म कहा जाता है। ये, ये मानव में भी किया जा सकता है, ह्यूमंस में भी, एनिमल्स में भी किया जा सकता है और पौधों में भी किया जा सकता है। ह्यूमंस में करना तो आ, आ, लीगल नहीं है, आप नहीं कर सकते ऐसा, लेकिन आ, पौधों में, प्लांट्स में या फिर फसल में लगातार जेनेटिकली मॉडिफाइड चीजें आती हैं जिसे हाइब्रिड कहा जाता है, ठीक है। तो बीटी बीज जो है ये कपास के लिए भी विकसित किया गया है, ठीक है, याद रखिएगा। बीटी कपास एक अनुवांशिक संशोधित अनु जेनेटिक मॉडिफाइड कपास है, ठीक है। यह मानसेंटो कंपनी के द्वारा उत्पादित है। महाराष्ट्र में महोको नामक कृषि एग्रीकल्चरल जैव बायोटेक्नोलॉजी कंपनी इसकी आपूर्ति करती है बीटी कपास की, ठीक है।
यहां पर कहा जा रहा है कि भेड़ की प्रथम स्तनपायी क्लोन का नाम क्या है? तो भेड़ की जो प्रथम स्तनपायी जो मैमल क्लोन जो बनाया गया था, क्लोन क्या होता है? पूरी की पूरी जेरोक्स कॉपी, आपका जेरोक्स, ह्यूमंस का जेरोक्स उसका क्लोन होता है। तो क्लोन बना दिया गया, वो भी आर्टिफिशियल तरीके से लैब में, लेबोरेटरी में बैठकर। तो ये बनाया गया था सबसे पहले डॉली को। किसको? डॉली को। और कब की बात है ये? तो याद रखिएगा स्कॉटलैंड में 5 जुलाई उन्नीस सौ छियानवे को रॉसलिन इंस्टीट्यूट में इयान विल्मट नाम का, कीथ कैंपबेल नाम के लोगों और उनके असिस्टेंट के सहयोग से एक डॉली नाम का क्लोन तैयार किया गया था भेड़ का, याद रखिएगा भेड़ का, ठीक है। और ये जो डॉली का पारंपरिक क्लोनिंग तकनीक के द्वारा विकसित किया गया था, ना कि इन विट्रो फर्टिलाइजेशन के द्वारा, ठीक है। चलिए, स्कॉटलैंड के रॉसलिन इंस्टीट्यूट में 5 जुलाई उन्नीस सौ छियानवे को बनाया गया डॉली नामक पहला जीव क्लोन किसका था? तो भेड़ का था, ठीक है। डॉली किसका प्रतिरूपी है? भेड़ का है भाई साहब। चलिए आगे देखते हैं। कहा जा रहा है कि पहले स्तनपायी क्लोन भेड़ का नाम क्या है? तो ये कौन था? डॉली था। चलिए, चीन के वैज्ञानिकों ने किस जानवर को पहली बार सफलतापूर्वक क्लोन किया? तो देखिए चीन के वैज्ञानिकों ने बंदर का क्लोन बनाया हाल ही में, मतलब इधर ही, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए अप्रैल 2019 की बात है, अप्रैल 2019 की बात है, कहा के वैज्ञानिकों ने आ, आ, मानव ऊतक का प्रयोग करके, ह्यूमन टिश्यू का प्रयोग करके विश्व के पहले थ्री डी प्रिंटेड हार्ट की रचना करी थी। तो याद रखिएगा ये करा था इजराइल, इस इजराइल की, इजराइल के वैज्ञानिकों ने, ठीक है, इजराइल के वैज्ञानिकों ने। देखिए कहा जा रहा है उस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है जिसके द्वारा अनुवांशिक रूप से समान व्यक्ति उत्पादित किए जाते हैं, तो ये आपका क्लोनिंग है, ठीक है। कीटों में स्थित श्वसन अंग क्या होता है? तो कीटों में स्थित जो श्वसन अंग होते हैं उसे ट्रैकिया कहा जाता है। क्या? ट्रैकिया कहा जाता है, श्वास नली कहा जाता है। देखिए पक्षी के द्वारा, पक्षी द्वारा की जाने वाली परागण की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? अब देखिए कि आपको पता होगा कि जो फ्लावर होते हैं, अब फ्लावर में क्या होता है? दलपुंज होता है, बाह्य दलपुंज होता है, कॉलेक्स बोलिए, कैलिक्स बोलिए, कोरोला बोलिए, ठीक है। ये ये आपका क्या है? ये आपका बाह्य दलपुंज यानी कि कैलिक्स है। उसके बाद कोरोला है, सेपल, पेटल बोलते हैं। और ये बीच में क्या होता है? बीच में आपका ये जो है इस तरह से ये आपका स्त्री वाला पार्ट है, यानी कि स्त्री केसर वाला पार्ट। और ये इस तरह से आप देखते होंगे जो एंथर, फिलामेंट, ये आपका पुरुष, पुरुष वाला पार्ट। अब ये पुरुष वाले से लेकर के या यहाँ स्त्री में चला है तो ये कहा जाता है स्वपरागण, ठीक है, मतलब अपने आप में। लेकिन यहाँ से लेकर दूसरे फूलों तक अगर जाता है स्त्री पार्ट में तो वो कहा जाता है परपरागण, जिसमें कि बहुत सारे जीवों का, ऑर्गेनिज्म का इसमें योगदान होता है। अगर पक्षियां परागण करे, पक्षियां यहां से लेकर के जाकर के दूसरे जगह डाल दे तो उसे कहा जाता है पक्षियों का अध्ययन ऑर्निथोलॉजी, और पक्षियों से रिलेटेड जो परागण है वो ऑर्निथोफिली है। हाइड्रोफिली जलीय जीव के द्वारा अगर आ, क्या होता है, परागण होता है तो वो हाइड्रोफिली। एंटोमोफिली अगर कीट वगैरह करे तो कीट एंटोमोफिली, ठीक है, याद रखिएगा।
देखिए कहा जा रहा है अर्निथोफिली किसके द्वारा होता है, तो पक्षियों के द्वारा होता है। क्या है ये अर्निथोफिली? पक्षियों द्वारा परागण है, ठीक है। कौन सा रासायनिक यौगिक अनिवार्यतः सभी विषाणुओं में पाया जाता है? देखिए अगर बात करें रासायनिक यौगिक की तो अनिवार्य रूप से देखिए आरएनए, डीएनए ये सब आ, सभी जीवाणु में पाया जाए ऐसा जरूरी नहीं है, याद रखिएगा। या तो आ, वायरस के अंदर या तो क्या होगा, जीवाणु आरएनए पाया जाएगा या तो डीएनए। अगर आरएनए है तो आरएनए वायरस और डीएनए है तो डीएनए वायरस। ज्यादातर जो खतरनाक वायरस होता है ये आरएनए वायरस होता है, याद रखिएगा। जो आपका सार्स, कोविड ये सारा का सारा खतरनाक था ना, ये आरएनए वायरस है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए, लेकिन लेकिन प्रोटीन हर एक वायरस में पाया ही पाया जाएगा, ठीक है। सभी प्रकार की विषाणुओं की मूल रासायनिक संरचना समान होती है। प्रत्येक विषाणु में न्यूक्लिक एसिड, आरएनए या फिर डीएनए का पाया जाएगा। यह एक प्रोटीन आवरण से ढका होता है जिसे कि पेटिका या कैप्सिड कहा जाता है, मतलब कि प्रोटीन तो होगा ही होगा। क्या प्रोटीन तो होगा ही होगा। चलिए आगे देख लेते हैं। कहा जा रहा है निम्न में से कौन सी गैर आवश्यक जीवन प्रक्रिया है। देखिए गैर आवश्यक मतलब नॉन एसेंशियल लाइफ प्रोसेस। अगर नॉन एसेंशियल कहा जाए तो क्या आप उत्सर्जन के बिना रह सकते हैं? अगर आपने चार दिन उत्सर्जन नहीं करा, एक्सक्रेशन नहीं करा तो बेड पर पड़ जाएंगे, डॉक्टर दिखाना पड़ेगा भाई साहब। तो ये क्या है, ये तो आवश्यक है। पोषण तो जरूरी है भाई साहब, प्रजनन भी जरूरी है। अगर प्रजनन नहीं होगा तो ये जीवन ही नहीं बढ़ेगा, ये दुनिया ही आगे नहीं चलेगा, रुक सा जाएगा, ठीक है। लेकिन ये जो संचारण है ये कोई जरूरी नहीं है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, निम्न में कौन सा तिलचट्टे का उत्सर्जन अंग है? तो तिलचट्टा किस ग्रुप में है, किस संघ में? तो ये आपका ऑर्थोपोडा में आता है, पहले ये याद रखिए। अगर ऑर्थोपोडा है तो इसमें कौन सा परिसंचरण तंत्र होगा? खुला परिसंचरण तंत्र होगा, ये भी याद रख लीजिएगा। और उसके बाद जो उत्सर्जन अंग है क्या है? तो मैल्पीगियन ट्यूब्स। क्या है? मैल्पीगियन ट्यूबलिल्स, ठीक है। एक कीट में छह पैर होते हैं, कितने? तीन जोड़ी पैर होते हैं मैक्सिमम, अधिकांशतः, ठीक है। चलिए हर जगह अधिकांशतः आपको बोलना है, कहीं पर एक्सेप्शन हर जगह होता है। चलिए कहा जा रहा है जब जब किसकी कमी होती है तो पेशियां थक जाती है। तो मैं आपको थोड़ा सा एक जानकारी देते हैं यहां पर कि देखिए आपको एनर्जी कब मिलता है? जब आप फूड लेते हैं, तो फूड से भी एनर्जी मिल जाता है क्या? नहीं। बहुत सारे लोग धकेलते रहते हैं, धकेलते क्या नहीं धकेलते, पिज्जा बर्गर जेन तेन हाबी जाबी सब जो है धकेलना शुरू करते हैं। क्या उसे एनर्जी एनर्जेटिक रहता है? नहीं। फूड से एनर्जी बनने के बीच, फूड से एनर्जी बनने के बीच एक प्रोसेस है जिससे फूड से एनर्जी बनता है। फूड का पाचन होता है पाचन तंत्र के द्वारा, और उसके बाद जब फूड का पाचन होता है तो ये ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है, ठीक है, ग्लूकोज में। और ग्लूकोज टूट करके, ग्लूकोज टूटता है तो क्या बनता है? पायरुविक एसिड। तो अगर कहीं पर टूटे फूटे तो ये कौन सा रिएक्शन, कौन सा रिएक्शन कहलाता है? कैटाबॉलिक एक्शन कहलाता है, कैटाबॉलिक, ठीक है, ये भी याद रख लीजिएगा। तो रेस्पिरेशन क्या है? एक कैटाबॉलिक है क्योंकि इसमें ग्लूकोज टूटता है। तो जब रेस्पिरेशन हम करेंगे इस ग्लूकोज का पाचन के बाद, तो रेस्पिरेशन होगा तो ग्लूकोज पायरुविक एसिड में टूटेगा, ठीक है। पायरुवेट जो कहा जाता है C three H four O three, glucose है C six H twelve O six, तो छह कार्बन टूट गया तीन कार्बन में, ठीक है। अब ये पायरुविक एसिड को अगर ऑक्सीजन सही से मिल जाए भाई साहब, ठीक है, अगर ऑक्सीजन मिल जाए तो ये क्या करेगा, एनर्जी बना के दे देगा आपको, मतलब आप एनर्जेटिक रहेंगे अगर ऑक्सीजन रेस्पिरेशन हो रहा है, ऑक्सीजन सही से ले रहे हैं। लेकिन अगर आप घर में घुसे हुए हैं, दिन रात ऑक्सीजन आपको सही से नहीं मिल रहा, तो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में अगर श्वसन हो जाए तो याद रखिएगा वहां बनता है लैक्टिक एसिड। और अगर ऑक्सीजन की उपस्थिति हो तो एनर्जी बनेगा, मतलब एटीपी बनेगा, ठीक है। तो एटीपी ज्यादा बना, इसका मतलब है कि लैक्टिक एसिड कम बना, और लैक्टिक एसिड बनता है तो शरीर में थकान, मांसपेशियों में जकड़न, ये सब होता है, ठीक है। तो लैक्टिक एसिड कम तो एटीपी ज्यादा, लैक्टिक एसिड ज्यादा तो एटीपी कम, याद रखिएगा। तो अगर लैक्टिक एसिड एटीपी की कमी हो जाए, अगर एटीपी एनर्जी की कमी हो जाए तो पेशियां थक जाए, और एटीपी कम हुआ तो लैक्टिक एसिड बन रहा है, ये भी याद रख लीजिएगा, ठीक है। चलिए, अच्छे से अगर आपको समझ आ रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। और बहुत सारे वीडियो, बहुत सारे आपके एग्जामिनेशन से रिलेटेड बहुत अच्छे कंटेंट, जिसमें कंटेंट में दम होगा, ठीक है। जिसके बाद तो ये सारे के सारे का प्लान चल रहा है। अगर आप लोग का अच्छा सहयोग रहा, सपोर्ट रहा, तो आपको और भी बहुत चीज़ें मिलेगी यहाँ पर, ठीक है, अलग-अलग एग्जाम्स के लिए। तो आपको अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिए, थोड़ा शेयर कर दीजिए, लोगों को बीच में फैला दीजिए। चलिए, Which of the following organisms is considered to be both living and non-living? कहा जा रहा है कि कौन से ऑर्गेनिज्म को लिविंग और नॉन लिविंग दोनों कहा जाता है। तो अगर आपको वायरस के बारे में पता होगा तो इसे ना लिविंग कहा जाता, ना नॉन लिविंग कहा जाता, इसे बीच में रखा जाता है। लिविंग यानी कि हम लोग और नॉन लिविंग यानी कि जो निर्जीव है इसके बीच में। अगर वायरस स्वतंत्र रूप से है तो ये नॉन लिविंग है, लेकिन जब इसे कोई होस्ट मिल जाता है तो आपको पता होगा कि जब कोरोना वायरस चल रहा था तो लॉकडाउन क्यों लगाया जाता था, लॉकडाउन लगाया जाता था, आ, तो ये सब इसलिए लगाया जाता था, जो कर्फ्यू लगाया, जनता कर्फ्यू, तो ये इसीलिए लगाया जाता था कि घर में कम से कम लोग रहेंगे, उसको बॉडी कम मिलेगा, और बॉडी कम मिलेगा तो होस्ट टू होस्ट वो जिएगा कम देर, ठीक है, होस्टिंग उसका कम होगा तो वो मर जाएगा। तो वायरस को कहा जाता है नॉन लिविंग, यानी कि सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी, ठीक है, याद रखिएगा। यहां पर देखिए क्या कहा जा रहा है, एस्कॉर्बिक एसिड किसका रासायनिक नाम है। मैंने आपको चीख चीख कर बहुत बार बताया विटामिन को लेकर के, ठीक है। तो एस्कॉर्बिक एसिड विटामिन सी का कहा जाता है और विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है, ठीक है, स्कर्वी, ठीक है। चलिए, मसूड़ों से खून वगैरह आना। चलिए, क्लोरोफिल कौन सा पिगमेंट है, तो फोटोसिंथेसिस का पिगमेंट है, ठीक है। कैरोटेनॉइड, कैरोटेनॉइड एक प्रकार का सामक है, ठीक है, कैरोटेनॉइड एक प्रकार का सामक है जो अग्नि एक्सटिंग्विशर होता है वो होता है। और सुपर ऑक्साइड क्या है, एक एंजाइम होते हैं, एंजाइम क्या है, प्रोटीन होता है। चलिए आगे देखिए, निम्नलिखित में से न्यूक्लिक एसिड के लिए एकलक कौन है, मोनोमर कौन है। तो न्यूक्लिक एसिड यानी कि डीएनए और आरएनए क्या है, न्यूक्लिक एसिड है। और इसके लिए मोनोमर हमने कहा था कि ये पॉलीन्यूक्लियोटाइड है, पॉलीमर है, न्यूक्लियोटाइड का पॉलीमर है, तो न्यूक्लियोटाइड इसका मोनोमर है। न्यूक्लियोटाइड के अंदर फास्फोरस, शुगर और नाइट्रोजनस बेस होते हैं, ये हमने आपको बताया था। चलिए नीचे दिए गए मिल्क शुगर भी कहा जाता है। किसे कहा जाता है मिल्क शुगर? तो मिल्क शुगर कहा जाता है लैक्टोज को। किसे? लैक्टोज को मिल्क शुगर कहा जाता है, याद रखिएगा लैक्टोज को। अगर बात करें कार्बोहाइड्रेट की, तो कार्बोहाइड्रेट में क्या-क्या पाया जाता है भाई साहब? तो कार्बोहाइड्रेट में कार्बन होता है, हाइड्रोजन होता है, ऑक्सीजन होता है। अगर इसके रेशियो की बात करें तो वन टू वन होता है। कार्बोहाइड्रेट का जब हाइड्रोलिसिस होता है तो इसके आधार पर इसे तीन पार्ट में बांटा जाता है। एक आपका होता है मोनोसैकेराइड, छोटा भाई मोनोसैकेराइड, उसके बाद मांझिल भाई होता है डाइसैकेराइड या फिर ओलिगोसैकेराइड, और सबसे बड़ा भाई, सबसे जटिल, सबसे एकदम पूरी तरह से, तो वो होता है आपका पॉलीसैकेराइड। तो मोनोसैकेराइड के अंदर आपका क्या क्या आ जाएगा, जो कि एकदम सबसे सरल है बेचारा, ठीक है, सरलतम रूप में, सिंपलेस्ट फॉर्म में, तो ग्लूकोज हो गया आपका, फ्रुक्टोज हो गया, ये सब क्या है, मोनोसैकेराइड। अगर डाइसैकेराइड की बात करें तो ये आपका लैक्टोज वगैरह है। पॉलीसैकेराइड की बात करें तो स्टार्च है, सेल्यूलोज है, ये सब क्या है, पॉलीसैकेराइड के अंतर्गत आता है। ये सारे के सारे कार्बोहाइड्रेट्स ही हैं, ठीक है। चलिए, स्वादन, स्वादन तो सीधा सा मतलब है ना कि स्वादन का मतलब क्या है, टेस्ट से, टेस्ट लेना है आपको तो स्वादन है वो चीज, ठीक है। तो स्वादन से आशय गस्टेशन रेफर्स टू टेस्ट है। अगर बात करें आपका जीव जो है, जीव का स्ट्रक्चर अलग अलग पार्ट से आपको अलग अलग ठट्टा खट्टा तीखा मीठा है ना, नमकीन, ये सब पता चलता है, तो ये देख लीजिएगा, ठीक है, जीव के अलग अलग पार्ट से। चलिए, दाल किसका प्रचुर स्रोत है? तो दाल प्रोटीन का प्रचुर स्रोत है, दाल प्रोटीन का। अगर विटामिन ए की बात करें तो इसका रासायनिक नाम रेटिनोल है, इसकी कमी से रतौंधी, जीरोप्थैलेमिया, ये सब बीमारी हो जाती है, ठीक है। चलिए, प्रजीवों यानी कि प्रोटिस्टा जीव जो होता है द्वारा संचलन के लिए निम्न में किस विशेषता का उपयोग किया जाता है? तो जो प्रोटिस्टा के जीव होते हैं उसमें अधिकतर में आपको फ्लैजेला मिलेंगे, जैसे आपका पैरामीशियम है, डायनोफ्लैजिलेट है, ये सब, ठीक है, फ्लैजेला। सेरीकल्चर का संबंध किससे है? सेरीकल्चर का संबंध, देखिए सेरीकल्चर का मतलब होता है रेशम कीट के पालन से, रियरिंग ऑफ सिल्क वर्म, ठीक है, रेशम कीट के पालन को कहा जाता है सेरीकल्चर। एपीकल्चर जो होता है वो मधुमक्खी पालन होता है, विटीकल्चर जो होता है वो अंगूर की खेती होती है, ठीक है, याद रख लेंगे इस बात को। कहा जा रहा है निम्न में से किस शब्द का अर्थ पालतू कुत्तों का वैज्ञानिक अध्ययन है। देखिए पालतू कुत्तों का जो वैज्ञानिक अध्ययन है ना, ये साइनोलॉजी है कि पालतू कुत्ते का बिहेवियर कैसा होगा, स्ट्रक्चर कैसा होगा, इन सब का स्टडी साइनोलॉजी के अंतर्गत करा जाता है। सांप का जहर, देखिए सांप का जहर यानी कि स्नेक वेनम जो होता है यह अत्यधिक संशोधित मॉडिफाइड लार होती है, जिसमें क्या होता है तो सांपों के जहर में जू टॉक्सिन्स पाए जाते हैं। याद रखिएगा सांपों के जहर में जू टॉक्सिन्स, एक तो टॉक्सिन्स है और सांप का जहर जो जानवर है इन सब के जहर में जो जू टॉक्सिन्स होते हैं, याद रखिएगा जू टॉक्सिन्स। प्रोटोजोआ के अंदर जो टॉक्सिन्स होते हैं, जो जहर होता है वो प्रोटोटॉक्सिन्स कहलाएंगे, ये तो आपको पता होगा, याद रख लीजिएगा, ठीक है। देखिए सांप का जहर एक प्रकार का जू टॉक्सिन है क्योंकि यह जंतु द्वारा स्रावित होता है। जंतुओं के द्वारा स्रावित जहर जू टॉक्सिन्स कहलाता है। अपने प्रभाव के आधार पर यह कई प्रकार का होता है, जैसे कि प्रोटियोटॉक्सिन, ठीक है, प्रोटियोटॉक्सिन याद रखिएगा, न्यूरोटॉक्सिन अगर आ, सर पर अफेक्ट कर दे तो न्यूरोटॉक्सिन, ठीक है, कार्डियोटॉक्सिन मतलब हृदय घात हो जाए तो कार्डियोटॉक्सिन, हीमोटॉक्सिन अगर आपका ब्लड का वेसल्स को ही बर्बाद कर दे तो हीमोटॉक्सिन्स, ठीक है। तो न्यूरोटॉक्सिन्स तंत्रिका तंत्र को नुकसान पहुंचाते हैं। इसी तरह हीमोटॉक्सिन्स जो है ये रुधिर वाहिनियों को नुकसान पहुंचाते हैं। प्रोटोजोआ के द्वारा स्रावित टॉक्सिन्स जो होते हैं वो उसे प्रोटोटॉक्सिन्स कहते हैं। और कवक के द्वारा स्रावित माइटोटॉक्सिन्स, ठीक है, माइकोटॉक्सिन, माइकोलॉजी के अंतर्गत हम कवक का अध्ययन करते हैं, याद रखिएगा। चलिए, पौधों के द्वारा जो टॉक्सिन्स होते हैं उसे फाइटोटॉक्सिन्स कहते हैं। टर्टल पेट्री, देखिए टर्टल क्या होता है, एक प्रकार का कछुआ होता है, ठीक है, टर्टल एक प्रकार का कछुआ होता है। और टर्टल पेट्री जो है ये किस प्रकार के आवास को अपनाते हैं, तो कछुआ क्या होता है, ये तो समुद्र को अपनाएगा, समुद्री आवास को अपनाता है। और ये टर्टल पेट्री जो पाया जाता है ये उत्तरी अमेरिका के तटीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए कहा जा रहा है कि कौन सा एक स्थानबद्ध, स्थानबद्ध प्राणी है, यानी कि सेसाइल प्राणी है, सेसाइल एनिमल है, जो पृथ्वी पर जैविक मूल की विशालतम संरचनाओं का निर्माण करने के लिए शैवाल जैसे पादपों के साथ अपने संबंधों पर निर्भर है। देखिए यहाँ पर क्या शैवाल के साथ मेमेल करता है, क्या पक्षी करता है, क्या सरीसृप करता है? नहीं, जो ये कोरल होता है ना, कोरल द्वीप आपने सुना भी होगा, प्रवाल भित्ति, ठीक है, वहां पर शैवाल के साथ साथ मिलकर के जो है कोरल भित्ति का निर्माण होता है, याद रखिएगा, ठीक है। और शैवाल यानी कि फंगस, एल्गी के साथ फंगस जब मिलता है तो लाइकेन का निर्माण होता है, ये भी आपको पता होगा। निम्नलिखित में से कौन सा शीत रक्त वाला जानवर है? शीत रक्त यानी कि कोल्ड ब्लडेड जानवर। और कोल्ड ब्लडेड क्या है, हमने बताया था रेप्टाइल्स वगैरह जो होते हैं वो कोल्ड ब्लडेड होते हैं। देखिए मत्स्य हो गया, रेप्टाइल्स हो गया, एम्फीबियंस हो गया, ये सब क्या है, कोल्ड ब्लडेड है। कोल्ड ब्लडेड मतलब कि ये किसी किसी समय निकलते हैं। देखिए इनके शरीर का तापमान, जो कोल्ड ब्लडेड होते हैं उनके शरीर का तापमान वातावरण के ताप के अनुसार नहीं बदलता है, ठीक है। पक्षी एवं स्तनधारी वर्ग के अंतर्गत आने वाले जंतु गर्म रक्त वाले होते हैं, इनके शरीर का तापमान वातावरण के ताप के अनुसार बदलता है। शीत निद्रा यानी कि हाइबरनेशन शब्द की क्या परिभाषा है? हाइबरनेशन मतलब जानवरों में सर्दियों के लिए गर्मी के मौसम में खाद्य संरक्षण की आदत है क्या? नहीं। पक्षियों के वसंत, पक्षियों में वसंत के समय अति सक्रियता की स्थिति, या फिर कुछ जानवरों में सर्दियों के मौसम में कम चयापचय। अभी हमने कहा कि जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज क्या होती हैं, जिसमें कि मेटाबॉलिक एक्टिविटी में होता है मेटाबॉलिक, एनाबॉलिक, कैटाबॉलिक, तो इन सब में क्या होता है, जो केमिकल रिएक्शंस हैं हमारे बॉडी के अंदर जिसके द्वारा हमारे बॉडी का प्रोसेस होता है, और जब ये प्रोसेस चलती है तो हमारा लाइफ अच्छे से चल पाता है। तो अगर मेटाबॉलिक एक्टिविटी रुक जाए किसी कारण से चाहे, तो उसमें क्या होगा, हम लोग सही से जी नहीं पाएंगे। तो कुछ जानवर में जब सर्दी की मौसम आती है, सर्दी का मौसम होता है भाई साहब, तो उसमें उसमें मेटाबॉलिक एक्टिविटीज बहुत कम हो जाता है, तो ये क्या करता है, छिप जाता है कहीं पर जाकर, शीत निद्रा में चला जाता है, इसी को हाइबरनेशन कहा जाता है, ठीक है। तो शीत निद्रा उस अवस्था को कहता है जिसमें कुछ जंतु जाड़े के दौरान शरीर की चयापचय गतिविधि कम हो जाती है और ये सुरक्षित एवं बंद स्थानों में छिप जाते हैं, जैसे मेढक, छिपकली इत्यादि। सी एनिमोन्स, अभी हमने देखा था सी एनिमोन्स जो है ये निडेरिया प्रजाति के अंतर्गत आते हैं। सी एनिमोन्स निडेरिया प्रजाति के अंतर्गत आते हैं। मोलस्क हमने देख लिया, पोरीफेरा देख लिया, आर्थ्रोपोडा देख लिया, ये सब हमने देख लिया। चलिए देखिए कहा जा रहा है फोटो पेरियोडिज्म, फोटो पेरियोडिज्म के संदर्भ में क्या सही है, फोटो पेरियोडिज्म के संबंध में क्या सही है। देखिए फोटो पेरियोडिज्म जो है ये जीवों की दिन और रात की लंबाई की प्रतिक्रिया है। फोटो पेरियोडिज्म, देखिए फोटो का मतलब क्या होता है, प्रकाश होता है, लाइट होता है। अगर दिन होए तो लाइट का कैसा हमारे ऊपर इफेक्ट है, ठीक है, हम कैसे एक्ट करते हैं लाइट को लेकर के। दिन में क्या होता है, सो जाते हैं, जग जाते हैं, काम पे चले जाते हैं, ये सब एक्टिविटी है ना लाइट को देख करके। रात होता है सो जाते हैं, ठीक है, या फिर कुछ करते हैं, तो ये सब जो एक्टिविटी है, तो जीवों का जो दिन और रात की लंबाई की जो प्रतिक्रिया है उसी को कहा जाता है फोटोपेरियोडिज्म। क्या? फोटोपेरियोडिज्म। जीवों के फलने फूलने, वृद्धि, प्रजनन और उसके भौगोलिक वितरण पर प्रकाश की अवधि का प्रभाव पड़ता है। बिल्कुल सही बात है। जीवों के द्वारा प्रकाश की अवधि तथा समय के प्रति अनुक्रिया को ही दीप्तिकालिता या फिर फोटोपेरियोडिज्म कहा जाता है। दूसरे शब्दों में दिन व रात के परिवर्तनों के प्रति जो फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्सेज हैं वही आपकी फोटोपेरियोडिज्म कहलाती है। ये तो हमने आपको बता दिया। निम्नलिखित में से कौन सा एसिड चींटी काटने के मौजूद की चींटी में मौजूद होता है? अगर बात करें चींटी में, तो चींटी के डंक में आपका फॉर्मिक एसिड पाया जाता है। क्या? Formic acid, C C H two O two. तो ये जो फॉर्मिक एसिड है ना भाई साहब, इसे मेथेनोइक, मेथेनोइक एसिड भी कहा जाता है। क्या? मिथेनोइक एसिड भी कहा जाता है। और आपको बचपन में आपने देखा होगा कि एक, एक पेड़ से आप पत्तियां तोड़ करके लाते थे और उसमें बहुत से ऐसे जब आप उसे लगा देते थे अपने दोस्तों में तो वो उछलना शुरू कर देता था, ठीक है, उछलना पॉपकॉर्न के जैसा। तो ये जो होता था जिसे नेटल वृक्ष कहा जाता था, हम लोग तो अपने गाँव समाज में उसे उर्कुस्सी कहते थे, ठीक है। तो इसके पत्तियों में कौन सा एसिड होता है जिससे एकदम लहरने लगता है, तो वो मेथेनोइक एसिड भी होता है, ठीक है। अच्छा, मैलिक एसिड किसमें होता है? तो मैलिक एसिड सेब या फिर एप्पल में होता है, ठीक, सेब एप्पल में, ठीक है। उसके बाद टार्टरिक एसिड किसमें होता है? तो टार्टरिक एसिड इमली, अंगूर, इन सब में टार्टरिक एसिड पाया जाता है। टमाटर में कौन सा एसिड होता है? ऑक्जेलिक एसिड होता है। विनेगर यानी कि सिरका में कौन सा एसिड होता है? एसिटिक एसिड होता है, ठीक है। ये सब याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, कहा जा रहा है अनेस्थेटिक्स के रूप में निम्न में से क्या प्रयोग किया जाता है? तो अगर एनेस्थेटिक्स की बात करें तो क्या प्रयोग किया जाता है? N2O। क्या प्रयोग किया जाता है भाई साहब? नाइट्रस ऑक्साइड किया जाता है। नाइट्रस ऑक्साइड एक अस्थायी एवं कम क्रियाशील गैस है। इसका और ऑक्सीजन का मिश्रण दंत चिकित्सा तथा छोटे ऑपरेशनों में एनेस्थेटिक के रूप में किया जाता है। याद रखिएगा, मतलब कि निश्चेतक सुला देगा आपको। ध्यातव्य है कि क्लोरोफॉर्म का प्रयोग एनेस्थेटिक्स के रूप में किया जाता है, क्लोरोफॉर्म का प्रयोग भी, ठीक है। देखिए कहा जा रहा है निम्न में से किस एक को छोड़कर अन्य सभी प्राणियों के द्वारा उत्सर्जित पदार्थ हैं। कहा जा रहा है कि देखिए यूरिक एसिड क्या है भाई साहब, ये उत्सर्जन किया जाता है, इसका उत्सर्जित पदार्थ है। अमोनिया का भी उत्सर्जन होता है, यूरिया का भी उत्सर्जन होता है, लेकिन ये जो कार्बोहाइड्रेट है इसका हम लोग क्या करते हैं, इसका हम लोग उपयोग करते हैं, उत्सर्जन नहीं करते, ठीक है।
अब अगर बात करें एक्सक्रेटरी सिस्टम की, उत्सर्जन तंत्र की, तो वो तो हम लोग देखेंगे, लेकिन अगर उत्सर्जी जो पदार्थ हैं, जो उत्सर्जित पदार्थ हैं या जो एक्सक्रेटरी जो प्रोडक्ट्स हैं, उसके आधार पर जीवों को बांटा जाता है। अगर अगर कोई जो ऑर्गेनिज्म है यूरिक एसिड को का उत्सर्जन करता है तो याद रखिएगा उसे कहा जाता है यूरिकोटेलिक। क्या कहा जाता है भाई साहब? यूरिकोटेलिक, ठीक है, याद रख लीजिएगा, यूरिको यूरी यूरिकोटेलिक कहा जाता है। देखिए ये जो यूरिक एसिड उत्सर्जित करने वाला जो जो ऑर्गेनिज्म है ये सबसे कम हो पाया जाता है, सबसे कम, जिसमें आपका कुछ पक्षियां हैं, पक्षियां, कीट, रेप्टाइल्स, ये सब क्या है, यूरिक एसिड का उत्सर्जन करते हैं। क्योंकि देखिए यूरिक एसिड में पानी बहुत कम होता है, यूरिक एसिड जब ये उत्सर्जित करता है तो इसमें पानी, क्योंकि इसको पानी की आवश्यकता है तो ये पानी का, अब अगर अमोनिया का उत्सर्जन करा जाए तो अमोनिया का उत्सर्जन करने वाले जो जीव होते हैं वो अमोनिया सबसे ज़्यादा जहरीला होता है, और अमोनिया का उत्सर्जन करने वाले जो जीव होते हैं ज़्यादातर जलीय होते हैं। क्या होते हैं? ज़्यादातर जलीय होते हैं, ठीक है, याद रखिएगा, जिसे कि इसे कहा जाता है अमोनोटेलिक, ठीक है, अमोनिया का। और ये जो यूरिया का उत्सर्जन करते हैं, जैसे हम आप हैं, ठीक है, हम आप हैं, ह्यूमंस हैं, वो यूरिया का उत्सर्जन करते हैं, उसे यूरियोटेलिक कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। एक खिलाड़ी या फिर एथलीट को निम्न में से किससे शीघ्र और अधिक मात्रा में ऊर्जा मिल सकती है? अगर बात करें एक खिलाड़ी या एथलीट को अधिक मात्रा में और शीघ्र जो है एनर्जी कार्बोहाइड्रेट से मिलता है, इसीलिए कहा जाता है ना कि केला वगैरह खाओ। कार्बोहाइड्रेट सारी गतिविधियों में ऊर्जा का मुख्य स्रोत है, यह शरीर को तेजी से ऊर्जा या ताकत प्रदान करता है, इसीलिए खिलाड़ी या एथलीट को कार्बोहाइड्रेट युक्त भोजन पद भोज्य पदार्थ प्रचुर मात्रा में दी जानी चाहिए। निम्न में से कौन सा खिलाड़ी को तत्काल ऊर्जा के लिए दिया जाता है? तो कार्बोहाइड्रेट दिया जाता है, ठीक है। उच्च सांद्रता यानी कि हायर जो कंसंट्रेशन होता है के क्षेत्र से कम सांद्रता यानी कि लोअर कंसंट्रेशन वाले क्षेत्र की तरफ एक कोशिका झिल्ली के माध्यम से होने वाले अणुओं के संचलन को विसरण कहा जाता है, याद रखिएगा। क्या कहा जाता है? एक मिनट, ऑस्मोसिस कहा जाता है, परासरण, ठीक है, परासरण कहा जाता है, ऑस्मोसिस। किसी द्रव, ये तो जानते होंगे आप लोग, ठीक, चलिए देखिए कहा जा रहा है कि क्या है जो कि पदार्थ की चौथी अवस्था है, तो पदार्थ की चौथी अवस्था जो है ये बताएंगे आप लोग इसे। जैसे हम लोग पदार्थ की तीन अवस्था तो जानते हैं, सॉलिड होता है, ठीक है, सॉलिड को अगर गर्म करा तो क्या होता है? लिक्विड होता है भाई साहब। लिक्विड को भी गर्म करा तो क्या बनता है? गैसेस बनता है, और गैस को और ज्यादा गर्म करेंगे तो आपका प्लाज्मा बनेगा, ठीक है, प्लाज्मा याद रखिएगा। तो ये चौथा अवस्था क्या है? प्लाज्मा है, ठीक है। चलिए, और पांचवा अवस्था बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट होता है, जिसे कि बीईसी कहा जाता है। तो पदार्थ की पांच अवस्थाएं आपको पढ़नी है अभी। देखिए निम्न में से कौन सा मानव शरीर में बीज के आकार का बड़ा लिम्फाइड अंग है? बीन शेप्ड बड़ा लिम्फाइड अंग है, तो ये आपका जो स्प्लीन है ना, तिल्ली, ये आपका बीज के आकार का बड़ा लिम्फाइड अंग है, याद रखिएगा स्प्लीन। स्प्लीन को आरबीसी का कब्रगाह कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आरबीसी का ग्रेवयार्ड of the RBC, spleen को ही कहा जाता है। अब ऐसा क्यों कहा जाता है, ऐसा क्यों कहा जाता है आरबीसी का कब्रगाह? तो देखिए आरबीसी के अंतर्गत आरबीसी के सेल में लाइसोसोम नहीं पाया जाता। क्या आरबीसी यानी कि रेड ब्लड कॉर्पसल्स में लाइसोसोम नहीं पाया जाता। अब जब लाइसोसोम नहीं पाया जाएगा तो आरबीसी का जो आ, आ, क्या बोलते हैं जीवन काल होता है वो कितना दिन का, 120 दिनों का होता है। और जब ये 120 दिनों के बाद डेड हो जाएंगे तो लाइसोसोम तो पाया नहीं जाता जो कि इसको खत्म करेगा या इसको पचाएगा या डाइजेस्ट करेगा। लाइसोसोम को कहा जाता है ना आत्मघाती थैली, जो पचाने का काम करता है डेड सेल को। तो जो आरबीसी को नहीं कर पाएगा तो ये आरबीसी किसके पास चला जाता है, स्प्लीन में जाकर के ये खत्म होता है, ठीक है। इसीलिए आरबीसी को, आरबीसी का कब्रगाह स्प्लीन में कहा जाता है। देखिए आरबीसी का निर्माण जो होता है वो बड़ों में बोन मैरो में होता है, यानी कि अस्थि मज्जा में होता है। लेकिन बच्चों में आरबीसी का निर्माण स्प्लीन, एम्ब्रियो में आरबीसी का निर्माण स्प्लीन और लिवर में होता है, याद रखिएगा। इतना आपको जानकारी हो गई। चलिए देखिए कहा जा रहा है निम्न में से कौन सा ट्रेस खनिज मानव में पाया जाता है। देखिए मानव शरीर में जो है सेलेनियम का ट्रेस पाया जाता है, सेलेनियम का। Which of the following is a trace mineral found in the human body, selenium, ठीक है। फास्फोरस, मैग्नीशियम, सल्फर ये सब तो पाया जाता है अच्छी अवस्था में, लेकिन सेलेनियम पाया जाता है। अगर सेलेनियम की बात करें तो इसका एटॉमिक नंबर क्या होता है, 34 होता है, ठीक है। सेलेनियम की बात करें और सेलेनियम का याद रखिएगा, सेलेनियम के बारे में ये एक ऐसा तत्व है, ये एक ऐसा एलिमेंट है जो कि कंडक्टर नहीं है, नॉन मेटल है, लेकिन ये इलेक्ट्रिसिटी को अपने अंदर से थोड़ा बहुत अमाउंट में इलेक्ट्रिसिटी को। देखिए सेलेनियम की बात करें तो इसका उपयोग होता है पिगमेंट वगैरह, जो प्लास्टिक पेंट होता है, पिगमेंट वर्णक में इसका यूज होता है, ठीक है। और सेलेनियम का use photo cell, solar cell इन सब में भी होता है, क्योंकि ये क्या करता है, इलेक्ट्रिसिटी को थोड़ा सा पास करने देता है। और सेलेनियम जो होता है इसके पास photovoltaic effect, photo conductive effect ये सब देखने को मिलते हैं, ठीक है। चलिए एक ताजे अंडे को नमक के पानी में डालने पर क्या होता है। देखिए अगर एक ताजे अंडे को नमक के पानी में आप डालेंगे तो वो तैरने लगता है, ठीक है। नमक के पानी में डालेंगे और तैरने का काम किस लिए होता है तो आपको पता होगा डेंसिटी का जब डिफरेंस होता है तभी वहां तैरना तैराई होता है, ठीक है। तो नमक के पानी का जो घनत्व होता है, जो डेंसिटी होता है, स्वच्छ पानी की अपेक्षा अधिक होता है। अगर नमक के पानी का घनत्व स्वच्छ पानी की अपेक्षा अधिक होता है और जब घनत्व अधिक होगा इसीलिए ताजे अंडे को नमक के पानी में डाला जाए तो वह तैरने लगता है। क्या होता है, तैरने लगता है, ठीक है। इसको हम आपको पढ़ाएंगे जब डेंसिटी वगैरह पढ़ाएंगे डिटेल में। देखिए यहां पर कहा जा रहा है प्यूनेट स्क्वायर, प्यूनेट स्क्वायर आपने सुना भी होगा, प्यूनेट स्क्वायर। अब जो ये प्यूनेट स्क्वायर होता है ये किस लिए हम लोग यूज करते हैं इसका, तो इसका यूज करा जाता है क्रॉस कराने में, ठीक है। क्रॉस कराने में di hybrid, single hybrid, mono hybrid cross कराने में, संकरण कराने में हमें इसका यूज होता है। देखिए सबसे पहले आपका क्या होता है, पेरेंटल सेल होता है। अब जब ये पेरेंटल सेल मान लिया कि कोई लंबा नाटा, बौना, इस तरह का कोई पेरेंटल सेल है। अब जब इसका लंबा बौना तो इसका आप करेंगे क्रॉस तो गैमेट्स बनेगा, यानी कि युग्मक। अब इस युग्मक का कैसे क्या क्या गैमेट्स बनेगा, इसके लिए हम लोग प्यूनेट स्क्वायर का क्या करते हैं, यूज करते हैं, ठीक है, प्यूनेट स्क्वायर का यूज करते हैं। अब यहाँ पर कहा जा रहा है कि ये आपका पास, आपके पास पेरेंटल सेल है, ए ए और बी छोटा बी, ठीक है, और ए छोटा ए और बी बी, ठीक है, इस तरह का प्यूनेट इस, आ, क्या बोलते हैं आपके पास क्या है, पेरेंटल सेल है, ठीक है। चलिए चलिए इसको इरेज कर लेते हैं थोड़ा सा। अब जब हमारे पास पेरेंटल सेल ये है, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, बी बी ए ए और बी बी। अब इसका गैमेट्स कैसे बनेगा, गैमेट्स जो बनेगा ये ये तो चार गैमेट्स बनेगा, ठीक है, इस तरह से। तो यहाँ क्या हो जाएगा, इसका ए और इसका बी, ठीक है, इसका ए और इसका बी, ए बी हो जाएगा, एक गैमेट बनेगा, ठीक है, एक गैमेट बनेगा। उसके बाद ये ए और इसका बी, एक गैमेट ये बना। फिर उसके बाद अगर बात करें ये वाला ए और इधर से बी उठाइए, ठीक है, तो क्या बन जाएगा, कैपिटल ए स्मॉल ए और कैपिटल बी, और उसके बाद लास्ट में ए बी बन जाएगा। तो ये चार गैमेट बनेगा, ठीक है, ये चार गैमेट बनेगा यहाँ से, इससे इससे इससे, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, इससे चार गैमेट बनेगा, ठीक है, ए ए बी बी से चार गैमेट बन गया। अगर बात करें यहाँ पर ए ए और बी बी, इससे जो है किससे कितने गैमेट बनेंगे, तो ए बी बनेगा, ठीक है, ए कैपिटल ए बी, और यहाँ पर केवल क्या है, एक छोटा ए है और ये दोनों तो बी है, दोनों मतलब दो जो छोटा बी ही है, तो एक ही गैमेट बनेगा इसका, ठीक है। इसे एक बार फिर से समझिएगा अगर आपको थोड़ा भी दिक्कत है तो। सब है, आपको गैमेट बनाने आना चाहिए, ठीक है, ए ए बी बी, ठीक है। तो इसका गैमेट कितना बनेगा, इसका गैमेट बनेगा चार, एक ए और एक बी, ठीक है। उसके बाद इसी ए से छोटा बी ए बी हो गया, यहाँ ए ए वाला लीजिए, इससे दोनों को बनाइए, फिर इसके बाद इससे लीजिए और इसके दोनों को बनाइए, तो क्या हो जाएगा, एक छोटा ए और बी, और उसके बाद ए छोटा और बी छोटा, ये बन गया हमारा चार गैमेट। उसके बाद जो यहाँ पर ए है, छोटा ए है और दोनों क्या है, बी बी है, तो यहाँ पर डोमिनेंस होता है नहीं होता है जो डोमिनेंस, तो ये सब आपको पढ़ना होगा जेनेटिक्स में, लेकिन यहाँ ये समझिए कि ये ए से क्या बना, ये छोटा बी, तो ए बी बन गया, और ये ए से, ये ए से जो है, ये जो बी, क्योंकि अब जो बनाएंगे इससे, अब जो अगर इससे ए बी बनाएंगे तो ए कैपिटल ए और छोटा बी ही बनेगा, तो इसका कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद ए से, ए से एक बी बनेगा और फिर ए से एक बी बनेगा, तो यहाँ से दो ही गैमेट बनेंगे ए बी। तो यहाँ क्या करेंगे, इस तरह का प्यूनेट स्क्वायर बनता है, ठीक है, प्यूनेट स्क्वायर। यहाँ पर क्या करेंगे, पेरेंटल सेल का जो गैमेट्स है उसे रख देंगे ए बी ए बी, इस तरह से रख के इसका स्क्वायर किया जाता है, और यहाँ पर आपका क्या बनेगा, ए और ए बी। तो यहाँ देखिए कहा जा रहा है कि बताइए कितने जीनोटाइप बनेंगे, कितने जीनोटाइप, तो चार जीनोटाइप बनेंगे, ठीक है। पुनेट स्क्वायर बनाने पर ये जो है चार जीनोटाइप बन जाएगा, ये हो गया आपका गैमेट्स, ये गैमेट्स, ये गैमेट्स, ये गैमेट्स, और ये बन गया, ये बन गया। जब इसका क्रॉस कराया जाएगा तो ए बी और बी भी बनेगा, ठीक है। यहाँ देख लीजिएगा, इसका करा जाएगा तो इसका और इसका तो ये बन जाएगा, इसका इसका तो ये बन जाएगा। इस तरह से आप यहाँ बना सकते हैं, तो चार गैमेट बनेंगे। उसी तरह से यहाँ पर दिया गया है पुनेट स्क्वायर है और इसका गैमेट बनाना है, तो गैमेट कैसे बना बनता है भाई साहब? गैमेट्स अगर बना लिया तो हो जाएगा आपका काम। ये ए से एक बी बना, ठीक है, ये ए से ए बी बन गया, ठीक है, ये ए से छोटा ए बी बन, बड़ा, बड़ा, छोटा ए बड़ा बी बन गया और ए बी बन गया। तो ये गैमेट बनाना तो आपने सीख लिया होगा, ठीक है। और जब इसे बनाएंगे तो हमें कितना मिलेगा, तो ये देखिए कहा जा रहा है पुनेट स्क्वायर में इसके साथ करने पर कितने ए ए बी बी जीनोटाइप बनेंगे। तो जल्दी जल्दी बन जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से देखिए कितने बनेंगे, तो दो जीनोटाइप बनेंगे इस तरह के, ठीक है। चलिए, खाने के बाद पेट में होने वाली एसिडिटी को इसे लेने से खत्म किया जा सकता है, ठीक है। खाने के बाद पेट में जो होने वाली एसिडिटी है, अगर उसमें बेकिंग सोडा लिया जाए, बेकिंग सोडा लिया जाए तो उससे वो खत्म हो जाता है एसिडिटी, ठीक है। तो बेकिंग सोडा को क्या जाता है, सोडियम बाई हाइड्रोजन कार्बोनेट या फिर sodium bicarbonate, sodium hydrogen carbonate या फिर सोडियम बाइकार्बोनेट, याद रखिएगा ये बेकिंग सोडा है, ठीक है। चलिए, तो कहा जा रहा है कि धोवन सोडा का फॉर्मूला क्या है ये आप बताएंगे। सोडियम कार्बोनेट, उसके साथ कितना मॉलिक्यूल वाटर लगता है। मनुष्य के आमाशय में भोजन में उपस्थित प्रोटीन आदि को तोड़ने के लिए हाइड्रोक्लोरिक एसिड का स्राव होता है, बिल्कुल सही बात है। इसके पेट में सामान्य से अधिक मात्रा हो जाने पर एसिडिटी हो जाती है। इसका उपचार बेकिंग सोडा की सहायता से किया जाता है। बेकिंग सोडा का जलीय विलयन क्षारीय लक्षण प्रदर्शित करता है, जिससे पेट में अम्ल की अधिकता इसके द्वारा निष्क्रिय कर दी जाती है, ठीक है। सामान्य संवेदनाहारी का आविष्कार किसने किया था? जनरल एनेस्थेटिक्स का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो जो संवेदनाहारी जो एनेस्थेटिक है उसका आविष्कार किया गया था सीसू नाम के एक साइंटिस्ट के द्वारा। क्या? सीसू नाम के एक साइंटिस्ट के द्वारा, जिसे कहा जाता है हनाओका सीसू, ठीक है, हनाओका सीसू के द्वारा सामान्य रूप से जो एनेस्थेटिक है उसका उपयोग किया गया था। देखिए, सामान्य संवेदनाहारी का आविष्कार हनाओका सीसू के द्वारा किया गया था। यह एक जापानी शल्य चिकित्सक थे। इन्होंने सामान्य संवेदनाहारी के अंतर्गत विश्व में प्रथम शल्य चिकित्सा उपचार अठारह सौ चार में स्तन कैंसर का उपचार करके किया। देखिए, कहा जाता है कि एक्वस बर्चेली, एक्वस बर्चेली किसका वैज्ञानिक नाम है? तो याद रखिएगा किसका, जेब्रा का वैज्ञानिक नाम है। एक्वस बर्चेली जेब्रा का वैज्ञानिक नाम है, ठीक है। एक दवा या फिर पदार्थ, क्या एक दवा या फिर पदार्थ है जिससे आपको आराम महसूस होता है, वह आपके शरीर के कार्य और प्रतिक्रिया को धीमा कर देता है। देखिए, अगर बात करें कि जो एक दवा या फिर जो पदार्थ होता है, जो कि देखिए दवा क्या होता है, एनाल्जेसिक होता है, एंटीहिस्टामाइन, डिप्रेसेंट। तो ये जो डिप्रेसेंट है, अगर आपको डिप्रेशन है तो डिप्रेशन में एंटी डिप्रेसेंट खाया जाता है, ठीक है। डिप्रेसेंट दवा जो है वो खाया जाता है जिसका आराम तो महसूस होता है लेकिन आपके शरीर की प्रतिक्रिया को धीमा कर देता है, ठीक है। डिश वॉशर का आविष्कार किसने किया था? तो डिश वॉशर का आविष्कार किया था जोसेफिन कोचरेन ने। डिश वॉशर का आविष्कार जोसेफिन कोचरेन ने किया था। डिश वॉशर का आविष्कार अठारह सौ छियासी ईस्वी में जोसेफिन कोचरेन के द्वारा किया गया था। नैदानिक यानी कि डायग्नोस्टिक अल्ट्रासाउंड की खोज किसने करी थी? तो डायग्नोस्टिक अल्ट्रासाउंड की खोज जो करी गई है वो करा गया इयान डोनाल्ड के द्वारा। किसके द्वारा? इयान डोनाल्ड के द्वारा डायग्नोस्टिक अल्ट्रासाउंड की खोज करी गई है।
ठीक है, इयान डोनाल्ड के द्वारा। देखिए 20वीं शताब्दी, देखिए 20वीं शताब्दी की बात जैसे ही आएगी तो ये उन्नीस, उन्नीस सौ से 2000 के बीच की बात है। तो ये 20वीं शताब्दी के दौरान यूरोप, यूरोप में इयान डोनाल्ड के द्वारा डायग्नोस्टिक अल्ट्रासाउंड की खोज करी गई थी। कैनिस वल्पिस, देखिए कैनिस वल्पिस जो है ये लोमड़ी का वैज्ञानिक नाम है। कैनिस क्या है इसका? जीनस है, वंश किस, किस वंश से है? कैनिस से है, ठीक है। और वल्पिस क्या है? इसकी प्रजाति है, वोल्फ, ठीक है, लोमड़ी। चलिए याद रखिएगा, लोमड़ी यानी कि फोक्स का वैज्ञानिक नाम कैनिस वल्पिस है। कुत्ता का वैज्ञानिक नाम कैनिस है, मतलब कि कुत्ता लोमड़ी ये सब क्या है, एक ही वंश से है, ठीक है। कैनिस लूपस ये है। भेड़िया का वैज्ञानिक नाम कैनिस लूपस है, जबकि लकड़बग्गा का हाइना है, हाइना वैज्ञानिक नाम हाइना हाइना है, मतलब ये अलग है। चलिए देखिए सौरिया लेसर टाइडी, सौरिया लेसर टाइडी जो है ये छिपकली का वैज्ञानिक नाम है। देखिए जितने भी वैज्ञानिक नाम यहाँ पर कराए जा रहे हैं उसको भी याद रखना है और साथ ही साथ कुछ वैज्ञानिक नाम अपने से भी देख लीजिएगा। तो सौरिया लेसर टाइडी जो है ये छिपकली का वैज्ञानिक नाम है, छिपकली का वैज्ञानिक नाम है। देखिए घरेलू मक्खी का जो वैज्ञानिक नाम हमने आपको अभी बताया था, ठीक है, याद रखिएगा डोमेस्टिका कुछ ऐसा करके। चलिए देखिए रोडेंसिया म्यूरिडी, रोडेंसिया म्यूरिडी जो है ये चूहा का वैज्ञानिक नाम है, रोडेंसिया म्यूरिडी चूहा का वैज्ञानिक नाम है। और हमने बताया कि रोडेंसिया म्यूरिडी चूहा का है, तो रोडेंसिया क्या हो गया, इसका जीनस यानी कि वंश हो गया, और इसी वंश का, चूहे के वंश का ही गिलहरी होता है। तो गिलहरी का वैज्ञानिक नाम क्या है? क्या रोडेंसिया म्यूरिडी है? नहीं, रोडेंसिया स्क्वीरस। देखिए रोडेंसिया स्क्वीरस, म्यूरिडी यानी कि जो माउस म्यूरिडी याद रखिएगा, और स्क्वीरस आपका गिलहरी। रोडेंसिया किसका वंश है? तो चूहा गिलहरी एक ही वंश से आता है, ठीक है, याद रखिएगा। छिपकली का वैज्ञानिक नाम अभी हमने देखा सोले, Sauria lacertidae, Sauria lacertidae. Equus caballus किसका वैज्ञानिक नाम है? तो इक्वस कैबलेस जो है, इक्वस कैबेलस ये घोड़ा का वैज्ञानिक नाम है। घोड़ा, घोड़ा का किस वंश से है? तो इक्वस वंश से है, इक्वस, तो गधा भी उसी का वंश से है, याद रखिएगा, इक्वस कैबेलस, इक्वस कैबेलस, ठीक है। देखिए यहां पर कहा जा रहा है कि जो आर्बेरियल, आर्बेरियल एलेस्टिस जो है ये किसका वैज्ञानिक नाम है? तो मकड़ी बंदर, स्पाइडर मंकी का नाम है आपका आर्बेरियल एलिटस। देखिए मकड़ी बंदर का वैज्ञानिक नाम है एटेलिस, जो कि इसके वंश जीनस को प्रदर्शित करता है। इसकी कई जातियां पाई जाती हैं। प्राइमेट गण के फैमिली एटिलिडी के अंतर्गत आता है। मुख्यतः मैक्सिको व ब्राजील के जंगलों में आपका बंदर मकड़ी पाया जाता है, ठीक है। सफेद चींटी का दूसरा नाम क्या है? तो सफेद चींटी का दूसरा नाम दीमक है, याद रखिएगा। व्हाइट एंट का दूसरा नाम दीमक है। देखिए व्हाइट एंट का दूसरा नाम दीमक यानी कि टर्माइट होता है। दीमक एक प्रकार का कीट है जो आइसोप्टेरा नामक जीव वैज्ञानिक इंफ्रा ऑर्डर का सदस्य है। वोविस, वोबिडी ओविस किसका वैज्ञानिक नाम है? तो देखिए ये भेड़ का, किसका? भेड़ का वैज्ञानिक नाम है बोबिडी ओविस। बोबिडी ओविस भेड़ का वैज्ञानिक नाम है। और भेड़ का क्लोन तैयार हुआ था सबसे पहले, जिसका नाम था डॉली, ठीक है। और कहां पर हुआ था? रॉसलिन इंस्टीट्यूट स्कॉटलैंड के 5 जुलाई 1996 को, ठीक है। चलिए कवक के अध्ययन को क्या कहा जाता है? माइकोलॉजी कहा जाता है भाई साहब। कवक के अध्ययन को माइकोलॉजी, परजीवियों के अध्ययन को फायरोसोटोलॉजी कहा जाता है, बैक्टीरियोलॉजी बैक्टीरिया के अध्ययन को, और इकोलॉजी के अंतर्गत हम क्या करते हैं? पर्यावरण का अध्ययन करते हैं। चलिए, निम्न में से कीट, निम्न में से किस कीट का वैज्ञानिक नाम बिलेटेरिया है? अगर बात करें कॉकरोच की, तो कॉकरोच का वैज्ञानिक नाम बिलेटेरिया है। कॉकरोच का वैज्ञानिक नाम बिलेटेरिया है, ठीक है। मिर्मिकोलॉजी क्या है? मिर्मिकोलॉजी क्या है भाई साहब? तो मिर्मिकोलॉजी है चींटियों का अध्ययन। चींटियों का अध्ययन कहलाता है मिर्मिकोलॉजी। क्या कहलाता है? चींटियों का अध्ययन कहलाता है मिर्मिकोलॉजी, याद रख लीजिएगा, ठीक है। तो चींटियों का अध्ययन मिर्मिकोलॉजी, चींटियों एवं उच्च पादपों के बीच होने वाले लाभदायक सहयोजन जो है, जो बेनिफिशियल एसोसिएशन है, वो चींटियों की पारगिता या मिर्मिकोलॉजी कहा, मिर्मिकोफेलो का फिली कहा जाता है। इसमें पौधे चींटी को, का, को भोजन का शरण देते हैं, वो बदले में चींटियां पौधे को जंतुओं से सुरक्षा प्रदान करती है। सही बात है। चलिए, सपनों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहा जाता है? सपनों के वैज्ञानिक अध्ययन को कहा जाता है ओनिरोलॉजी, ओनिरोलॉजी कहा जाता है सपनों के वैज्ञानिक अध्ययन को। अगर आपको सपनों में, अगर आपको सपनों में जो भी आपने सपने देखे हैं, अगर आपको आप भूल जाते हैं सवेरे उठने के साथ साथ, रात में सपनों का राजकुमार, सपनों की राजकुमारी देखा और सवेरे उसका चेहरा याद नहीं हो रहा है, तो याद रखिए आपके अंदर विटामिन बी सिक्स यानी कि पायरिडॉक्सिन की कमी हो गई। किसकी? पायरिडॉक्सिन की कमी हो गई। तो जल्दी से विटामिन बी सिक्स की कमी की पूर्ति कीजिए और सपने के राजकुमार और राजकुमारी को याद कीजिए। चलिए, निम्न में से किसे पशु स्टार्च के रूप में भी जाना जाता है? पशु स्टार्च के रूप में जाना जाता है ग्लाइकोजन को। क्या? ग्लाइकोजन को पशु स्टार्च के रूप में जाना जाता है। यकृत तथा पेशियों में उपचयन अर्थात एनाबॉलिज्म। अगर कुछ कोई चीज बनता है, याद रखिएगा, अगर कोई चीज बनता है तो वो है आपका एनाबॉलिज्म। अगर कोई चीज टूटता है तो वो आपका क्या है? कैटाबॉलिज्म, याद रखिएगा। यकृत तथा पेशियों के अंतर्गत के उपचयन अर्थात एनाबॉलिज्म के अंतर्गत ग्लूकोज से ग्लाइकोजन नामक बनता है, तो यहां पर क्या हो रहा है? बन रहा है, ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बन रहा है, तो ये क्या है? एनाबॉलिक एक्टिविटी। और ग्लूकोज से जब टूटता है पायरुविक एसिड रेस्पिरेशन वगैरह में, तो वो कैटाबॉलिक है, याद रखिएगा, ठीक है। पाचन क्या है? कैटाबॉलिक है, क्योंकि वहां चीजें टूटती हैं। आवश्यकता पड़ने पर जल अपघटन द्वारा इसका पुनः ग्लूकोज में विघटन होता है। तो अगर पुनः से ये टूटे, ठीक है, ग्लाइकोजन टूट करके ग्लूकोज बने तो ये कैटाबॉलिक है, ठीक है। इस प्रकार और कैटाबॉलिक एनाबॉलिक मेटाबॉलिज्म कहलाता है, ठीक है। इस प्रकार ऊर्जा का उत्पादन के लिए संग्रहित ईंधन का काम करता है ग्लाइकोजन, ठीक है। देखिए, ग्लाइकोजन नामक पेप्टाइड हार्मोन, ग्लाइकोजन नामक पेप्टाइड हार्मोन किसके द्वारा स्रावित होता है? तो देखिए, ग्लाइकोजन जो है ग्लूकोज का बहुशाखित यानी कि मल्टी ब्रांच्ड पॉलीसेकेराइड है। अभी हमने आपको कहा था कि ग्लाइकोजन, स्टार्च, सेल्यूलोज ये सब क्या है? पॉलीसेकेराइड है और ये कार्बोहाइड्रेट है। मनुष्य में ग्लाइकोजन का निर्माण एवं संचय मुख्यतः यकृत की कोशिकाओं एवं कंकाल मांसपेशियों में होता है और ग्लूकागोन का स्रावन अग्नाशय से होता है, ठीक है, अग्नाशय से। तो ग्लाइकोजन का निर्माण हार्मोन का किसके द्वारा स्रावित होता है? तो यहाँ कुछ दिया ही नहीं है, ठीक है। चलिए, देखिए कहा जा रहा है कि यहाँ पर किस, कौन सी है एकल कोशिका के द्वारा जनक्षम पूर्ण व्यक्ति को पूर्ण व्यक्ति को पैदा करने की क्षमता को कहते हैं। पूर्ण व्यक्ति की पूर्ण व्यक्ति को पैदा करने की क्षमता को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है पूर्ण सशक्तता यानी कि टोटीपोटेंसी कहा जाता है। क्या? टोटीपोटेंसी। देखिए टोटीपोटेंसी एक है कि एक एकल कोशिका के द्वारा जननक्षम पूर्ण व्यक्ति को पैदा करने की क्षमता। देखिए totipotency is the ability of a single cell to produce a fertile adult individual. ठीक है, याद रखिएगा ये टोटीपोटेंसी है। चलिए, टोटीपोटेंसी एकल कोशिका में सभी विभेदित कोशिकाओं को उत्पन्न करने की क्षमता को कहते हैं। बीजाणु और युग्मनज यानी कि जो स्पोर्स और जो जाइगोट्स होते हैं टोटीपोटेंट कोशिका के उदाहरण हैं। देखिए जाइगोट्स क्या है? सिंगल सेल, और इसके बाद एम्ब्रियो बनता है, एम्ब्रियो के बाद बेबी का जन्म होता है, उसी प्रकार से बीजाणु से आपका फल बन जाना, ये सब क्या है? टोटीपोटेंट कोशिका बन जाते हैं बड़े हुए। ठीक है, निम्न में से किस प्रसिद्ध रसोई सामग्री को शर्करा भोजी कवक कहा जाता है? देखिए शर्करा भोजी कवक यानी कि जो शुगर ईटिंग फंक्शन है, वह फंगस, वो क्या है? यीस्ट। शुगर ईटिंग फंक्शन फंगस जो है वो यीस्ट होता है। याद रखिएगा यीस्ट, यीस्ट जो है क्या है? मल्टी सेलुलर होते हैं, यानी कि बहुकोशिकीय होते हैं। सारे के सारे जो फंगस होते हैं, जो कवक जीव जगत के जितने भी जीव हैं वो क्या होते हैं? मल्टी सेलुलर। लेकिन आपका जो यीस्ट होता है, जो यीस्ट जो खमीर जिसे कहा जाता है, ये आपका क्या है? यूनिसेलुलर है। अचानक ये याद रखिएगा। ठीक है, चलिए पोखरण मॉडल के installing fire fire fly bird diverter, fire fly bird diverter किसकी सुरक्षा से संबंधित है? तो याद रखिएगा ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की सुरक्षा से। पोखरन मॉडल के फायर फ्लाई बर्ड डाइवर्टर जो है, जुगनू बर्ड डाइवर्टर जो है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की सुरक्षा से संबंधित है। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड विश्व के सबसे भारी उड़ने वाले पक्षियों में से एक है। फायरफ्लाई बर्ड डाइवर्टर बिजली लाइनों पर, फायरफ्लाई बर्ड डाइवर्टर जो है बिजली लाइनों पर स्थापित फ्लैप है जो रात में बिजली की लाइनों पर चमकते हैं। ये flap great bird Indian bustard जैसे पक्षी प्रजातियों को परावर्तक के रूप में कार्य करते हैं। ये पक्षी उन्हें 50 मीटर की दूरी से देख सकते हैं और बिजली पारेषण लाइनों से टकराने से बचने के लिए अपनी उड़ान का रास्ता परिवर्तित कर सकते हैं। ठीक है, मयूर का वैज्ञानिक नाम क्या है? मयूर का वैज्ञानिक नाम जो है ये आपका है पावो क्रिस्टेसस। क्या है? पावो क्रिस्टेटस। याद रखिएगा पावो क्रिस्टेटस जो है ये मयूर का, पिकॉक का वैज्ञानिक नाम है। पिकॉक का वैज्ञानिक नाम क्या है? पावो क्रिस्टस। मयूर जिसे मोर कहा जाता है, पावो क्रिस्टेटस। निम्न में से किसका उपयोग नासी मछली यानी कि पेस्ट फिश पर नियंत्रण पाने के लिए किया जाता है? तो देखिए ये पेस्टि पीसीसाइड्स, पीसीसाइड मत्स्यनाशी होता है। ठीक है, मत्स्यनाशी। देखिए नासी फिश पर नियंत्रण करने के लिए जो पेस्ट फिश होता है उस पर नियंत्रण करने के लिए पीसीसाइड का उपयोग किया जाता है। इसके लिए महुए की खली का प्रयोग मत्स्यनाशी के रूप में किया जाता है। ठीक है, पूर्वोत्तर भारत के कुछ हिस्सों में मेलो, मेलोकैना बैसीफेरा बांसों के इसके पुष्पित होने के दौरान चूहे के संक्रमण के कारण होने वाले अकाल को माउतम अकाल के रूप में जाना जाता है। पूर्वोत्तर भारत के कुछ हिस्सों में मेले मेलोकैना बैसीफेरा बांसों के पुष्पित होने के दौरान चूहे के संक्रमण के कारण होने वाले अकाल को माउतम अकाल के रूप में जाना जाता है, याद रखिएगा। देखिए ठीक है ठीक है। विज्ञान की शाखा चीरोपीडी शरीर के किस भाग से संबंधित है? देखिए chiropody is the branch of science related to which a part of the body. तो ये पैरों से है, ठीक है, पैरों से संबंधित है, ठीक है। तो ये हमने क्या देख लिया, हमने पूरा BIOLOGY के अंदर, BIOLOGY के अंतर्गत हमने पूरा जूलॉजी कवर कर लिया, ठीक है, जूलॉजी इस बुक से। और आप अगर इसे एक दो बार अच्छे से देख लेंगे तो आपके साइंस के प्रश्न नहीं छूटेंगे BIOLOGY में, ठीक है, कहाँ से पूछ लिया जाएगा। चलिए अब हम देखेंगे वनस्पति विज्ञान यानी कि बॉटनी को, ठीक है। तो बॉटनी के कुछ पार्ट को आज देखेंगे और एक पार्ट हमारा और आएगा, एक मैराथन और आएगा जिसमें हम पूरा BIOLOGY को कवर कर चुके होंगे। फिर आप कमेंट बॉक्स में कहिएगा कि BIOLOGY के बाद फिजिक्स और केमिस्ट्री करा दिया जाए या फिर ज्योग्राफी करा दिया जाए, ठीक है। BIOLOGY के बाद फिजिक्स केमिस्ट्री या फिर ज्योग्राफी करा दिया जाए SSC घटनाचक्र वाली बुक से, पूरा डिटेल्ड एनालिसिस इसी तरीके से, ठीक है। तो कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं उसको। तो अब हम देखेंगे बॉटनी के अंतर्गत सबसे पहला जो हमारा चैप्टर है वो है कोशिका एवं अनुवांशिकता, क्या, सेल और जेनेटिक्स। देखिए सेल की अगर बात करें, सेल क्या है, तो सेल हम जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म वो सारे के सारे सेल से मिलकर बने हैं। और सेल क्या होता है, माइक्रोस्कोप से दिखता है, बहुत छोटा होता है। अब एक छोटे से सेल से मिलकर हमारा ये पूरा बॉडी बना है। मतलब क्या हो गया कि सेल जो है हमारे बॉडी का एक तो स्ट्रक्चरल यानी कि स्ट्रक्चर जो भी संरचना है और जो हम कार्य कर पा रहे हैं, हमारे अंदर जो एनर्जी है वो सेल के कारण है, हमारे अंदर जो हम सांस ले पा रहे हैं सेल के कारण। तो सेल जो है हमारे बॉडी का फंक्शनल और स्ट्रक्चरल यूनिट है, याद रखिएगा। और यूनिट क्यों? क्योंकि यूनिट इसीलिए कहा जाता है कि ये अपने आप में एक पूरा का पूरा यूनिट है। इसके अंदर हम आगे सेल को पढ़ेंगे तो पता चलेगा, ठीक है। तो सेल को हम कहते हैं कि बॉडी का या लाइफ का फंक्शनल और structural unit of the life, ठीक है, ये सेल है। अगर सेल की बात करें तो सेल की सबसे पहले खोज करी गई थी किसके द्वारा, तो करा गया था रॉबर्ट हुक के द्वारा। किसके द्वारा? रॉबर्ट हुक के द्वारा 1665 में, 1665 में। और अगर और डिटेल में पूछ लिया जाए तो सेल, डेड सेल की इन्होंने खोज करी थी। किसने? डेड सेल की। किसकी? डेड सेल यानी कि मृत कोशिकाओं की खोज रॉबर्ट हुक साहब के द्वारा करी गई थी। इन्होंने क्या करा, प्लांट का जो सेल वॉल होता है ना, जिसमें आपका कॉर्क उससे बनता है, तो कॉर्क को लेकर के आए और उसको माइक्रोस्कोप से देखा तो इन्हें दिखा कि अरे सेल होता है। तो ये याद रखिएगा कि डेड जो प्लांट का सेल वॉल होता है वो डेड होता है। तो अगर और पूछा जाए तो इन्होंने सेल की खोज वास्तव में नहीं करी थी, बस ये सेल वॉल को इन्होंने देखा था। क्या? सेल वॉल को, कोशिका भित्ति को। लेकिन ओरिजिनल सेल की जो खोज करी थी लिविंग सोल की, ये 1674 में रॉबर्ट है सॉरी लिव एंटोवन एंटोनी वॉन लीवेनहॉक ने करी थी 1674 में लिविंग सेल की खोज तालाब के पानी में, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अब देखते हैं साइटोलॉजी, कोशिका विज्ञान जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंदर कोशिका का अध्ययन किया जाता है, यानी कि cytology is the branch of biology which deals with the study of आ, क्या? स्टडी ऑफ सेल, ठीक है। चलिए आगे देखिए, कोशिका के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहा जाता है? साइटोलॉजी कहा जाता है, ठीक है। हिस्टोलॉजी के अंतर्गत हम क्या करते हैं? हिस्टोलॉजी के अंतर्गत हम करते हैं टिश्यूज के अध्ययन। देखिए सेल से बनता है टिश्यू, टिश्यू से बनता है ऑर्गन, ऑर्गन से बनता है ऑर्गन सिस्टम और पूरा बॉडी बनता है, ठीक है। साइटोलॉजी के अंतर्गत कोशिका और टैक्सोनॉमी में हम वर्गीकरण क्लासिफिकेशन का अध्ययन करते हैं, ठीक है। और फिजियोलॉजी में जो ह्यूमन फिजियोलॉजी है, जो अलग अलग ऑर्गन सिस्टम है, उसका अध्ययन किया जाता है, ठीक है। जैसे कि हम आगे पढ़ेंगे थ्योरी क्लास में कि ह्यूमन फिजियोलॉजी में कैसे रेस्पिरेशन सिस्टम काम करता है, किस प्रकार से सर्कुलेटरी सिस्टम काम करता है, ये सब, ठीक है। कहा जा रहा है कि जिन्होंने कोशिकाओं की खोज करी थी वो पहले व्यक्ति कौन है? देखिए पहले व्यक्ति रॉबर्ट हुक है और रॉबर्ट हुक साहब ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में कोशिका की खोज करी थी, डेड सेल की खोज करी थी। और अगर, अगर कहा जाए तो इन्होंने पूरी तरह से जो ये है, ठीक है। चलिए पादप कोशिकाओं में, ठीक है, एक विशेष कार्य करने वाले समान कोशिकाओं के समूह को क्या कहते हैं? तो समान कोशिकाओं के समूह को कहा जाता है ऊतक कहा जाता है। तो टिश्यू से ऊतक बनता है, ठीक है, ऊतक यानी कि टिश्यू, सेल से टिश्यू बनता है। चलिए एक विशेष कार्य करने वाले समान कोशिकाओं के समूह को टिश्यू कहते हैं। ऊतकों से मिलकर अंग ऑर्गन बनता है और ऑर्गन से मिलकर ऑर्गन सिस्टम का निर्माण करते हैं, ठीक है। चलिए देखिए क्या कहा, क्या कहा जा रहा है, आगे देखते हैं कि किसको माइक्रोस्कोप के माध्यम से, माइक्रोस्कोप के माध्यम से देखी जाने वाली कोशिकाओं, ऊतकों और अंगों की सूक्ष्म शरीर रचना के अध्ययन को, अध्ययन का विज्ञान कहा जाता है माइक्रो एनाटॉमी। ये क्या है? तो देखिए ये जो हिस्टोलॉजी है, हिस्टोलॉजी को माइक्रोस्कोप के माध्यम से देखे जाने वाली कोशिकाओं, ऊतकों और ये कहा जाता है, विज्ञान कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए निम्न में से कौन से कोशिकाओं को आत्मघाती बैग कहा जाता है? देखिए कोशिका का आत्मघाती थैली हमने अभी आपको, आपको बताया था कि suicidal bag, suicidal bag of the cell जो है ये किसे कहा जाता है? लाइसोसोम को कहा जाता है। किसको? लाइसोसोम को कहा जाता है। देखिए लाइसोसोम को कहा जाता है क्योंकि लाइसोसोम जो होता है ना, सेल के अंदर जितने भी ऑर्गेनेलीज होते हैं उसको न्यूक्लियस क्या कहता है कि लाइसोसोम को कि तुम हमारा असिस्टेंट के रूप में काम करो, कोई अगर सही से काम नहीं करे तो तुम उसको तुरंत वहां पर खत्म कर दो, यानी कि तुम्हारे अंदर जो जल अपघट्य है, जो हाइड्रोलिटिक एंजाइम है, उसको उसके ऊपर छोड़ दो, थोड़ा सा आप छोड़ोगे उसके ऊपर वो पूरा का पूरा खत्म हो जाएगा। और अगर सेल का कोई अंग काम नहीं करे तो पूरा अपने अंदर से फट जाना और पूरा सेल ही खत्म हो जाएगा। इसीलिए इसे कहा जाता है आत्मघाती थैली। किसका? सेल का, कोशिका का आत्मघाती थैली कहा जाता है। अगर लाइसोसोम की बात करें तो इसकी खोज करी थी डी डुबे ने, डी डुबे ने करी थी उन्नीस सौ अट्ठावन में, ठीक है। और लाइसोसोम जो होता है प्लांट्स में नहीं होता, इसे डिक्टियोसोम कहा जाता है प्लांट्स में, ठीक है। राइबोसोम जो है ये, ये आपका आ, प्लांट सेल में आ, जो होता है, प्लांट सेल में आ, एक मिनट, राइबोसोम जो है ये क्या, इसका काम क्या होता है? प्रोटीन सिंथेसिस का काम होता है। क्या? प्रोटीन सिंथेसिस का काम होता है, प्रोटीन निर्माण करवाने का काम होता है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर दाने के जैसा स्ट्रक्चर सटा हुआ होता है राइबोसोम, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं, निम्न में से किस कोशिका अंगक को कोशिका की आत्मघाती थैली कहा जाता है? तो ये तो लाइसोसोम को कहा जाता है, लाइसोसोम यानी कि लयन का, ठीक है।
निम्नलिखित में से किसे आत्मघाती आत्महत्या करने वाली कोशिकाओं का बैग कहते हैं? ये लाइसोसोम को कहते हैं। लाइसोसोम की खोज डी डोबे के द्वारा करी गई थी। किस, कौन सा कोशिका अंग आत्महत्या की थैली? ये लाइसोसोम है, ठीक है। देखिए लयन का पशु कोशिकाओं में निम्न में कौन सा कोशिका का कचरा निपटान है? तो ये देखिए पशु कोशिकाओं में यानी एनिमल सेल में कचरा निपटान कौन करता है? ये लाइसोसोम करता है। अभी हमने देखा था ना कि जो काम वाम नहीं करे उसको हटा लो, सीधे धक्का मारो, ठीक है। तो ये आपका काम करता है लाइसोसोम, ठीक है, जो अगर काम नहीं कर रहा है। कौन सा कोशिकांग सेल ऑर्गेनेल किसी भी बाहरी पदार्थ तथा खराब कोशिकांग को पचाकर कोशिका को साफ रखने में मदद करता है, वही काम है लाइसोसोम का, ठीक है। चलिए अब आगे देख लेते हैं। कहा जा रहा है निम्न में से किसने जीवन की मौलिक संगठनात्मक इकाई कोशिका के द्रव पदार्थ को परिभाषित करने के लिए प्रोटोप्लाज्म अर्थात जीव द्रव्य शब्द प्रतिपादित किया था। तो जीव द्रव्य या प्रोटोप्लाज्म को प्रतिपादित परिभाषित किया था जे ई पुरकिंजे ने करा था। किसने करा था? जे ई पुरकिंजे ने। पुरकिंजे ने जीव द्रव्य यानी कि प्रोटोप्लाज्म की बात करी थी, जीव द्रव्य की बात करी थी, ठीक है, याद रखिएगा। प्रोटोप्लाज्म के अंतर्गत क्या होता है? एक कोशिका द्रव्य, साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म, याद रखिएगा। न्यूक्लियोप्लाज्म हम लोग देखेंगे। देखिए अंतर्द्रव्यी जो आपका आ, क्या बोलते हैं जालिका होता है, ठीक है, अंतर्द्रव्यी जालिका यानी कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम झिल्ली युक्त नालिकाओं तथा सीट का एक बहुत बड़ा तंत्र है। देखिए ये जो सेल है, अब सेल के अंदर न्यूक्लियस पाया जाता है और न्यूक्लियस के एक छोर से एक जाली जैसा स्ट्रक्चर, एक जाली जैसा स्ट्रक्चर जुड़ा होता है और सेल के जो सेल का जो मेम्ब्रेन होता है, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है, वहां से जुड़ा रहता है। तो ये क्या काम करता है? ये जाली जैसा, ये सॉकर का काम करता है, सेल के लिए सॉकर का काम करता है, सेल टूटे फूटे नहीं, इसका ये काम करता है। कौन? सेल को स्ट्रक्चर देता है, या फिर ये कह सकते हैं कि सेल का स्केलेटल सिस्टम, कंकाल तंत्र है आपका अंतर्द्रव्यी जालिका। अब देखिए अंतर्द्रव्यी जालिका दो प्रकार के होते हैं, एक होता है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और एक होता है rough endoplasmic reticulum. Rough endopla smooth endoplasmic reticulum, rough endoplasmic reticulum कुछ नहीं है, बस स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर अगर दाने जैसा स्ट्रक्चर, छोटे-छोटे दाने जैसा स्ट्रक्चर आ जाए, ये जो है ये राइबोसोम कहलाता है और इसी कारण से राइबो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को कह दिया जाता है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। और ये जो है प्रोटीन सिंथेसिस का काम करवाता है, क्या? Protein synthesis. और ये जो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है ये चिकना होता है, तो ये लिपिड सिंथेसिस यानी कि वसा वगैरह का काम करता है बनाने का, ठीक है, याद रख लीजिएगा। कहा जा रहा है निम्न में से किसे जीवन का भौतिक आधार माना जाता है? तो जीवन का भौतिक आधार, physical basis of the life कहा जाता है प्रोटोप्लाज्म को, ठीक है। देखिए एक तो सेल है और सेल के अंदर जितने भी ऑर्गेनेलीज हैं, चाहे आपका आ, आ, क्या बोलते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया हो या फिर आपका राइबोसोम हो या फिर आपका सेंट्रोसोम हो, न्यूक्लियस हो, ठीक है, न्यूक्लियस हो, लाइसोसोम हो, ठीक है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो, गोल्जी बॉडीज हो, ठीक है, ये सब के सब जो सेल के अंदर जो स्ट्रक्चर्स होते हैं वो आपस में जो ऑर्गेनेलीज होते हैं आपस में टकराए नहीं, उसके बीच लिब्रिकेंट्स बना रहे, तो यहाँ एक द्रव क्या होता है, एक द्रव इसके अंदर फैला रहता है जिसे कि प्रोटोप्लाज्म कहा जाता है। अगर ये द्रव ना हो तो आपस में ये सेल ऑर्गेनेली आपस में टकरा करके घर्षण होकर खत्म हो जाएगा, तो सेल ही नहीं रहेगा तो हम ही नहीं रहेंगे, सेल डिवीजन होगा, सेल ग्रोथ होगा, तभी तो विकास हो रहा है, तभी तो मानव जाति है, तभी तो कुछ है। तो इसीलिए कहा जाता है जीवन का भौतिक आधार जीव द्रव यानी कि प्रोटोप्लाज्म को। प्रोटोप्लाज्म की बात किसने करी थी? जे ई पुरकिंजे ने करी थी। किसने करी थी भाई साहब? जे ई पुरकिंजे ने करी थी। क्या इतना तक आपको समझ में आता है? तो फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए, कहा जा रहा है कि जो ये किसमें ग्लाइकोजन, पॉलीबीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटाइरेट कण, सल्फर कण और गैस रिक्तिकाएं शामिल होती हैं, किसके अंदर ऐसा होता है? तो देखिए ये जो कोशिका द्रव्य होता है ना, जैसे प्रोटोप्लाज्म क्या है, प्रोटोप्लाज्म जैसे अभी आपको आपको समझाते हैं, ये न्यूक्लियस है, ये आपका एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस के चूंकि ये न्यूक्लियस ये सेल है और सेल के अंदर के द्रव्य को कहा जाता है प्रोटोप्लाज्म। अब प्रोटोप्लाज्म को बांट दिया जाता है, न्यूक्लियस के बाहर के द्रव को कहा जाता है साइटोप्लाज्म यानी कि कोशिका द्रव्य, और न्यूक्लियस के अंदर को कहा जाता है न्यूक्लियोप्लाज्म। क्या कहा जाता है? न्यूक्लियोप्लाज्म। तो ये जो साइटोप्लाज्म है ना, ये जो कोशिका द्रव्य है, कोशिका द्रव्य है, इसके अंदर आपका क्या क्या ग्लाइकोजन, पॉलीबीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटाइरेट कण, सल्फर कण, ये सब गैस रिक्तिकाएं शामिल होती है, याद रखिएगा, ठीक है। आगे देख लेते हैं। वह जेली सदृश पदार्थ, वह nucleus, the nucleus of a cell, the nucleus of a cell is surrounded by jelly like structure. तो जो ये जेली लाइक स्ट्रक्चर होता है वो क्या कहलाता है? न्यूक्लियस में जो जेली लाइक स्ट्रक्चर होता है उसे हम क्या कहते हैं भाई साहब? तो ये जो आपका वह जेली सदृश पदार्थ जिसे कोशिका का केंद्रक, जिससे जिससे कोशिका का केंद्रक न्यूक्लियस घिरा होता है, न्यूक्लियस के बाहर जो जेली लाइक द्रव जैसा स्ट्रक्चर होता है लसलसा, तो वो क्या होता है? साइटोप्लाज्म होता है, कोशिका द्रव्य होता है, ठीक है। और दोनों को मिलाकर न्यूक्लियस के अंदर का द्रव और उसके बाहर का द्रव को मिलाकर प्रोटोप्लाज्म कहा जाता है। कोशिका के अध्ययन को साइटोलॉजी कहा जाता है। क्या? साइटोलॉजी कहा जाता है, ठीक है। साइटोलॉजी के अंतर्गत कोशिका का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। चलिए, कोशिका सिद्धांत का प्रस्ताव देने वाले वैज्ञानिक का नाम बताइए। कोशिका सिद्धांत का प्रस्ताव देने वाले वैज्ञानिक कौन थे? स्लाइडेन और स्वान। देखिए स्लाइडेन और स्वान साहब ने कोशिका सिद्धांत यानी कि सेल थ्योरी दी थी। सेल थ्योरी इन्होंने कहा था कि जितने भी जीव हैं, जितने भी जीव हैं वो सेल से मिलकर बने हैं। और यह भी कहा था कि जो सेल है, जैसे एक सेल तो होता है एकदम बहुत छोटा होता है, इस सेल से एक सेल जो है, एक सेल से दूसरा सेल जो बनता है, वहीं पर जो सेल होता होता है ना, जो एग्जिस्ट करता है सेल, उसी से दूसरा सेल बनता है, ये बताया था। और तीसरा बात इन्होंने कहा था कि सेल के अंदर न्यूक्लियस होगा ही होगा, सेल के अंदर न्यूक्लियस होगा ही होगा, ये बताया था सेल स्लाइडेन और स्वान ने।
तो फिर स्लाइडेन और स्वान से पूछा गया कि बताइए ये जो आपने कहा कि एक छोटे से सेल से आज हम देखते हैं बड़े शरीर में लाखों करोड़ों अरबों सेल हैं, ये कैसे बना भाई साहब? आपने बता दिया कि बनता है, लेकिन कैसे? तो जो सेल डिवीजन की बात स्लाइडेन और स्वान के द्वारा नहीं बताया बताया गया था, याद रखिएगा, ये नहीं बता पाए थे कि ये ऐसा क्यों होता है, ठीक है। और दूसरा बात कि हम जानते हैं आरबीसी, आरबीसी जो होता है इसमें आरबीसी में आपका क्या होता है, सेल, आरबीसी जो होता है एक सेल है, रेड ब्लड सेल या रेड ब्लड कॉर्पसल्स, इसके सेल में न्यूक्लियस नहीं पाया जाता, इसके सेल में न्यूक्लियस नहीं पाया जाता। तो फिर ऐसे कहा गया कि आप तो गलत हो गए यहाँ पर, तो इन सब का ये, ये एक्सप्लेनेशन नहीं दे पाए थे। तो फिर यहाँ पर क्या हुआ, विर्चो साहब, देखिए विर्चो साहब आए थे और विर्चो ने कहा था कि ड, आ, कि जो सेल डिवीजन, सेल का जो एक सेल से दूसरा सेल बन रहा है ना, ये सेल डिवीजन से हो रहा है, ठीक है। कैसे? सेल डिवीजन से, ठीक है, सेल डिवीजन की बात करी थी विर्चो साहब ने, ठीक है। रॉबर्ट विर्चो किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम जीवित मुक्त कोशिका की खोज करी थी? तो ये एंटोनी वॉन लीवेनहॉक ने करी थी, ठीक है, एंटोनी वॉन लीवेनहॉक ने करी थी। और फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी ने कहा जाता है, जिन्होंने लिविंग सेल की खोज करी थी। देखिए जो रॉबर्ट हुक साहब ने, हमने आपको बताना बताया नहीं, रॉबर्ट हुक साहब ने जो सेल की खोज करी थी उसने अपने बुक माइक्रोग्राफिया, याद रखिएगा बहुत बार पूछा जाता है, माइक्रोग्राफिया उनकी बुक का नाम है जिसमें उन्होंने लिखा था, ठीक है। मानव शरीर में कोशिकाओं की खोज किसने की थी? तो मानव शरीर में कोशिकाओं की खोज रॉबर्ट हुक ने करी थी, अपने बुक माइक्रोग्राफिया में इन्होंने ऐसा लिखा था, ठीक है, याद रख लीजिएगा इस बात को। चलिए आगे देख लेते हैं। निम्न में कौन सा जीव विज्ञान जीव कोशिका सिद्धांत का अनुरूप नहीं है? देखिए अगर बात करें वायरस, वायरस सेल में कहा गया था कि हर एक जीव के पास सेल होगा, ठीक है। उसके बाद ये भी कहा गया था सेल में न्यूक्लियस होगा, तो वायरस जो है ये तो ना जीव है ना सजीव है, निर्जीव है ना सजीव है, इसमें भी सेल होता है। तो ये, ये बात का एक्सप्लेनेशन जो है वे स्लाइडेन और स्वान साहब नहीं कर पाए थे, ठीक है। चलिए कहा जा रहा है कि किसको कोशिका का शक्ति गृह, देखिए power house of the cell कहा जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है, यानी कि सूत्र कणिका को कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर सेल्यूलर रेस्पिरेशन होता है, क्रेब्स साइकिल होता है, ठीक है, आपको पता होगा हेंस क्रेब्स नाम के साइंटिस्ट के नाम पर क्रेब्स साइकिल पड़ा है, जो कि सेल, सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर सेलुलर रेस्पिरेशन और उससे एनर्जी बनता है, तो ये आपका माइटोकॉन्ड्रिया को इसी कारण से power house of the cell कहा जाता है, ठीक बात है। चलिए आगे देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किसे कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है? तो ये माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। कोशिकाओं का ऊर्जा गृह किसे कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। कहा जा रहा है कि किसको कोशिका का शक्ति केंद्र कहा जाता है, क्योंकि ये भोजन से ऊर्जा मुक्त करने की प्रक्रिया में शामिल होते हैं, तो ये माइटोकॉन्ड्रिया है, ठीक है, ये हमने देख लिया है। आगे देखिए किस कोशिकांग के स्वयं के डीएनए व राइबोसोम होते हैं, तो हमने आपको यहाँ पर जो माइटोकॉन्ड्रिया है, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया है, ये माइटोकॉन्ड्रिया का अपना अपना डीएनए, माइटोकॉन्ड्रिया में अपना डीएनए और 70S टाइप का राइबोसोम होता है, 70S टाइप का राइबोसोम पाया जाता है। अच्छा, हमने देखा है कि प्रोकैरियोटिक सेल में डीएनए भी होता है, राइबोसोम भी होता है 70S टाइप का, ठीक है, 70S टाइप का। तो यहाँ कहा जाता है कि माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है सेल के अंदर सेल, कोशिका के अंदर कोशिका, या फिर यूकैरियोटिक कोशिका में प्रोकैरियोटिक कोशिका अपने आप में एक सेल है आपका माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया को power house of the cell भी कहा जाता है। तो ये आपका माइटोकॉन्ड्रिया होगा। देखिए अगर कहें कि प्लांट सेल और एनिमल सेल में, सेल के न्यूक्लियस में तो डीएनए पाया ही जाता, बाद बाकी एनिमल सेल के माइटोकॉन्ड्रिया में, न्यूक्लियस के अलावा माइटोकॉन्ड्रिया में और प्लांट सेल में माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट में डीएनए पाया जाता है, ठीक है, डीएनए याद रख लीजिएगा इस बात को, ठीक है। चलिए कहा, क्या कहा जा रहा है आगे देखते हैं। देखिए कहा जा रहा है कि वह कोशिका अंग है, कहा जा रहा है कि कौन सा वह कोशिका अंग है जिसमें श्वसन और ऊर्जा उत्पादन के सभी जैव रासायनिक अभिक्रियाएं होती है, तो माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। कहां पर? माइटोकॉन्ड्रिया में होती है, ठीक है। देखिए कहा जा रहा है कोशिका के ऊर्जा के रूप में किसे जाना जाता है? कोशिका के ऊर्जा के रूप में एटीपी के रूप में कोशिका देता है एडिनो ट्राइफॉस्फेट, ठीक है, एडिनो ट्राइफॉस्फेट के रूप में। अड़तीस एटीपी एनर्जी वहां से निकलता है, लगभग छह सौ छिहत्तर के छह सौ तिहत्तर किलो कैलोरी एनर्जी वहां से निकलती है, ठीक है, छह सौ तिहत्तर किलो कैलोरी एनर्जी वहां से लगभग निकलती है, ठीक है, याद रख लीजिएगा। कहा जा रहा है निम्न में से वायवीय तथा अवायवीय श्वसन के बीच का कौन सा अंतर सही नहीं है? चलिए देखिए वायवीय श्वसन जो एरोबिक श्वसन होता है ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है, और जो अवायवीय श्वसन होता है ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है, ये बिल्कुल सही है। आगे देखिए वायवीय श्वसन में पायरुवेट, वायवीय श्वसन यानी कि जो आपका एरोबिक ऑक्सीजन है, एरोबिक रेस्पिरेशन है, उसमें पायरुवेट यानी कि C three H four O three ethanol तथा कार्बन डाइऑक्साइड में खंडित होता है, और अवायवीय श्वसन में पायरुवेट कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल में खंडित होता है। बिल्कुल गलत। देखिए अभी हम आपको बताएंगे थोड़ा सा, ठीक है, इसे यहाँ डिटेल तो नहीं कर सकते। ग्लाइकोलिसिस जब आपका हम एक मिनट इसे मिटा देते हैं, फूड से एनर्जी बनने, फूड से एनर्जी बनने के बीच में फूड का पाचन होता है, होता है बनता है ग्लूकोज, और ग्लूकोज, ग्लूकोज का, ग्लूकोज जब टूटता है सेल के साइटोप्लाज्म में तो क्या बनता है? पायरुवेट बनता है। क्या बनता है? पायरुवेट यानी कि पायरुविक एसिड बनता है, ठीक है, जैसे ग्लाइकोलिसिस कहा जाता है। अब ये पायरुविक एसिड यानी कि पायरुवेट टूटता है, ठीक है, अब ये ऑक्सीजन की उपस्थिति में, ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्या क्या बनाता है भाई साहब ये? तो ये जल बनाता है, कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है, और ऑक्सीजन भर भर के एनर्जी यहां से ये देता है ऑक्सीजन की उपस्थिति में। और ये ऑक्सीजन की उपस-, अनुपस्थिति में क्या बनाता है? लैक्टिक एसिड बनाता है, एथेनॉल बनाता है, ये सब बनाता है। तो याद रखिएगा ये गलत हो जाएगा, ठीक है, यहां पर उल्टा बोल दिया गया है, ठीक है। चलिए तो आगे देखिए क्या कहा जा रहा है कि वायवीय श्वसन में अधिक ऊर्जा मोचित होती है, मतलब वायवीय श्वसन में तो अधिक होती है ऊर्जा भाई साहब, वायवीय यानी कि ऑक्सीजन जब सही से मिलेगा तो ऊर्जा तो अधिक आएगी। वायवीय श्वसन में 38 एटीपी एनर्जी जो है हमारा फाइनल बनता है और अवायवीय श्वसन में लगभग 2 से 3 एटीपी एनर्जी ही बन पाती है, ठीक है। और अवायवीय श्वसन के बाद लैक्टिक एसिड बनता है, शरीर में थकान वकान का अनुभव होता है, ठीक है। वायवीय श्वसन माइटोकॉन्ड्रिया में होता है और अवायवीय श्वसन यीस्ट में होता है, बिल्कुल सही बात। जो एनारोबिक रेस्पिरेशन है वो यीस्ट, फंगस ये सब में होता है, ठीक है। और वायवीय श्वसन माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सा कोशिकांग केवल पादप कोशिकाओं में होता है। देखिए लाइसोसोम दोनों में होता है, प्लांट सेल और एनिमल सेल में। लाइसोसोम के जगह डिक्टियोसोम भी पाया जाता है, कोशिका झिल्ली माइटोकॉन्ड्रिया सब में होता है। लेकिन ये जो प्लास्टिड है, प्लास्टिड को तीन पार्ट में बांटा जाता है, क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट और ल्यूकोप्लास्ट। तीन पार्ट में प्लास्टिड को बांटते हैं, तो ये आपका केवल पादप कोशिका में होता है, ठीक है। चलिए, एक यूकैरियोटिक कोशिका में, एक यूकैरियोटिक कोशिका में एक नाभिक सहित झिल्ली से बंधे अंग होते हैं जो कोशिकीय प्रक्रियाओं को अलगाव करने में सहायक होता है। याद रखिएगा, कोशिकीय प्रक्रियाओं का अलगाव करने में सहायक होता है ये चीज, ठीक है। चलिए देखिए कहा जा रहा है प्रोकैरियोटिक कोशिका में निम्न में कौन सा नहीं है। तो देखिए प्रोकैरियोटिक कोशिका में राइबोसोम पाया जाता है, याद रखिएगा राइबोसोम होता है प्रोकैरियोटिक कोशिका में सेवेंटी एस टाइप का, ठीक है, सेवेंटी एस टाइप का कोशिका झिल्ली भी होता है, डीएनए भी होता है। लेकिन जो न्यूक्लियस या तो नहीं होता है या तो होता भी है तो अनकवर्ड होता है, ठीक है, अनकवर्ड, पूरी तरह से डेवलप्ड नहीं होता है, ठीक है। चलिए निम्न में से किसमें कोशिका भित्ति नहीं है। देखिए अगर बात करें कोशिका भित्ति किसमें नहीं है, अब जो ये युगलिना है, युगलिना, युगलिना को क्या कहा जाता है भाई साहब? युगलिना फोटोसिंथेसिस भी कर सकता है, फोटोसिंथेसिस नहीं भी कर सकता है, दोनों तरह से, ऑटोट्रॉपिक और हेटेरोट्रॉपिक दोनों होते हैं। अब युगलिना को प्लांट और एनिमल के बीच की कड़ी कहा जाता है, मतलब कि प्लांट और एनिमल के बीच की कड़ी युगलिना कहा जाता है और इसमें सेल वॉल होता है, याद रखिएगा। पैरामीशियम ये प्रोटोजोआ के अंतर्गत, युगलिना भी प्रोटोजोआ के अंतर्गत। पैरामीशियम जो है ये चप्पल के आकार का होता है, इसमें भी सेल वॉल पाया जाता है, ठीक है, इसमें भी सेल वॉल पाया जाता है। आगे देखिए और क्या है, जो आपका गोन्यूलेक्स है इसमें भी सेल वॉल है, लेकिन माइकोप्लाज्मा जो कि सबसे छोटी कोशिका है प्रोकैरियोटिक कोशिका, इसमें सेल वॉल नहीं पाया जाता, ठीक है। मानव शरीर में वसा और प्रोटीन के पृथक्करण, वसा यानी कि फैट और प्रोटीन का अलग करने के लिए बंधन, संकुलन और वितरण का कार्य किस स्थान पर होता है? द सोर्टिंग, टैगिंग, पैकेजिंग, देखिए पैकेजिंग वगैरह का काम जो होता है ये गोल्जी बॉडी में होता है, याद रखिएगा। पैकेजिंग ये ट्रांसपोर्ट मैनेजर है, पैकेज वगैरह करके आगे भेजने का काम, एनर्जी वगैरह, एनर्जी, प्रोटीन, फैट, ये सबको एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाने में काम गोल्जी अपरेटस, गोल्जी बॉडी करता है सेल में, ठीक है, याद रखिएगा। इसके बारे में थोड़ा सा एक कहानी हम सुना देते हैं, ठीक है। देखिए अगर आपको पता होगा कि हम यहाँ पर बहुत देर से पढ़ा रहे हैं और जब हम बहुत देर से पढ़ा रहे हैं तो हमारा जो सेल जो एक्टिवेट है, हमारा जो माउथ है या माउथ के अंदर जो बकल कैविटी में जो टीथ है, आ, क्या बोलते हैं कि जीभ है, ये सब काम कर रहा है, तो यहाँ के सेल क्या हो रहा है, इसका एनर्जी वेस्ट हो रहा है, एनर्जी हमेशा ये खर्च हो रहा है, और जब एनर्जी खर्च होगा तो यहाँ कम हो रहा है एनर्जी, और यहाँ एनर्जी कम होगा और एनर्जी को ये कम होगा, धीरे धीरे कम होते जाए, इसको एनर्जी की पूर्ति ना हो पाए तो ये क्या करेगा, ये धीरे धीरे काम ही करना बंद कर दे, बोल ही नहीं पाएंगे। तो इसलिए क्या करता है, अलग जगह से एनर्जी जैसे ही देखता है गोल्जी बॉडीज की यहाँ एनर्जी कम हो रहा है, तो ये दूसरे जगह से एनर्जी ला करके, क्योंकि सेल तो हर जगह है, माइटोकॉन्ड्रिया हर जगह, एनर्जी हर जगह बन रहा है, तो ये एनर्जी ला करके वहां दे देता है, एनर्जी की पूर्ति करता है, ठीक है, याद रखिएगा इस तरह का मैनेजर मैनेजर ये। कोशिका के किस हिस्से में प्रोटीन बनाया जाता है? कोशिका के राइबोसोम में प्रोटीन बनाया जाता है। ये किस पर होता है? तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर होता है। कोशिका राइबोसोम की खोज 1955 में जॉर्ज पैलाडे ने करी थी, याद रख लीजिएगा इस बात को। कोशिका में राइबोसोम की उपस्थिति का कौन सा कार्य उचित रूप से संपन्न नहीं होगा? प्रोटीन संश्लेषण। अगर राइबोसोम ना हो तो प्रोटीन संश्लेषण नहीं होगा, इसे प्रोटीन फैक्ट्री सेल का कहा जाता है, ठीक है। निम्न में से कोशिका के केंद्र, नियंत्रक केंद्र कौन सा है? तो केंद्रक है। देखिए कोशिका का कंट्रोल रूम, कोशिका का ब्रेन, सब कुछ किसको कहा जाता है? न्यूक्लियस को कहा जाता है। न्यूक्लियस के अंदर आपका क्रोमेटिन मटेरियल होता है, न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियोप्लाज्म होता है, इसमें क्रोमेटिन मटेरियल, और जब आ, सेल डिवीजन के टाइम पे ये क्रोमेटिन मटेरियल क्रोमोसोम के रूप में दिखते हैं, और ये हमारे शरीर में ह्यूमंस में तेईस जोड़ी क्रोमोसोम होते हैं। जब क्रोमोसोम को और जूम कीजिएगा तो ये क्या होगा, डीएनए बनेगा, ठीक है, डीएनए दिखेगा आपको, और डीएनए का जो एक सेगमेंट होता है उसे जीन कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। डीएनए मुख्यतः कोशिका के, डीएनए मुख्यतः कोशिका के कहाँ पाए जाते हैं? तो डीएनए मुख्यतः कोशिका के न्यूक्लियस में पाए जाते हैं। ये हमने बताया कि क्रोमेटिन मटेरियल, उसके बाद क्रोमोसोम, और क्रोमोसोम को तोड़िए तो डीएनए, डीएनए के बाद जीन, ठीक है, तो ये कहाँ पर पाया जाएगा? ये न्यूक्लियस में पाया जाएगा, ठीक है। और डीएनए न्यूक्लियस के अलावे माइटोकॉन्ड्रिया में भी पाई जाती है, प्लांट सेल में, इसके अलावे क्लोरोप्लास्ट में भी पाया जाता है, ठीक है। बहुगुणिता यानी कि पॉलीप्लॉइडी किसमें परिवर्तन होने पर होती है? याद रखिएगा। अगर क्रोमोसोम की संख्या में, देखिए हमारे बॉडी में तेईस जोड़ी क्रोमोसोम है, यानी कि छियालीस क्रोमोसोम है, और अगर छियालीस क्रोमोसोम्स में या तो क्रोमोसोम की संख्या बढ़ जाए या घट जाए तो उससे क्या होता है कि मानव में डिफॉर्मेशन हो जाता है। जैसे अगर इक्कीसवें जोड़ी का, इक्कीसवें नंबर का क्रोमोसोम अगर एक और एक्स्ट्रा इसका कॉपी बन जाए तो इससे यहाँ पर क्या हो जाता है, टर्नर सिंड्रोम हो जाता है, ठीक है। अ, नहीं, जो कौन सा सिंड्रोम है देख लीजिएगा, अगर डाउन सिंड्रोम है, ब्लू बेबी सिंड्रोम है, टर्नर सिंड्रोम है, तो ये इस टाइप का हो जाता है अगर, अ, इसमें, अ, कमी या ज़्यादा हो जाए, ठीक है, पॉलीप्लॉइडी। देखिए वनस्पति कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? तो सेल्यूलोज की बनी होती है। किसकी? सेल्यूलोज की बनी होती है। ये एक पॉलीसैकेराइड है, याद रखिएगा, ठीक है। कहा जा रहा है निम्न में से कौन सा एक जटिल पदार्थ है जो पौधों को संरचनात्मक शक्ति प्रदान करता है? तो सेल्यूलोज ये प्लांट सेल का सेल वॉल होता है और यही पौधों को जटिल स्ट्रक्चर प्रदान करता है। कौन भाई साहब? तो ये आपका सेल्यूलोज होता है, ठीक है।
सेल्यूलोज पृथ्वी पर सबसे प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाले जैव पदार्थों में से एक है। यह आमतौर पर पौधों द्वारा संश्लेषित होता है। सेल्यूलोज एक रक्त, सख्त, रेशेदार और जल में अघुलनशील पॉलीसैकेराइड है जो कि प्लांट सेल की दीवारों की संरचना, शक्ति और स्थिरता प्रदान करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं। कहा जा रहा है कि यहाँ पर हाँ, कौन एक आमतौर पर कोशिकीय प्रजनन में सक्षम इकाई है जो यौन संलयन के बिना नई इकाई को जन्म देती है। कहा जा रहा है कि सीड जो आपका स्पोर होता है, जो बीजाणु है, spore is a typically one celled, एक सेल का होता है बीजाणु भाई साहब। रिप्रोडक्टिव यूनिट है, capable of giving rise of new individual without sexual fusion. अब ये वन सेल्यूलर है तो इसमें सेल डिवीजन होगा और फिर सेल डिवीजन से वो बढ़ते जाएगा। ठीक है, कौन सी कोशिकाएं पौधों के विभिन्न अंगों को जन्म देती है और पौधों को बढ़ने में मदद करती है? तो ये आपका मेरिस, मेरिस्टेमेटिक, जो आपका प्लांट सेल में, प्लांट सेल के कौन से, तो मेरिस्मेट, मेरिस्टेमेटिक जो कोशिकाएं होती हैं ये पौधों को, नए पौधों को अंग जन्म देती है और पौधों को बढ़ने में मदद करती है। ठीक है, याद रखिएगा। रसायनों का एक समूह है, कौन सा रसायनों का एक समूह है जो कोशिका विभाजन और पौधे के गठन को प्रभावित करते हैं? तो याद रखिएगा साइटोकाइनिन्स। साइटोकाइनिन्स जो है, ये साइटोकाइनिन्स एक प्रकार का पादप हार्मोन है, टिश्यू हार्मोन है, जो कोशिका विभाजन की दर को बढ़ाता है, यानी कि सेल डिवीजन को बढ़ाता है। और जब सेल डिवीजन होगा तो ये क्या होगा, वहां पर ग्रोथ होगा, डेवलपमेंट होगा, ये होगा। कोशिका पहचान और कोशिका पहचान कहा जा रहा है, और कोशिका पहचान और कोशिका बंधन निम्न में से किस सैकेराइड बहुलक का कार्य है, किस सैकेराइड बहुलक का कार्य है? तो याद रखिएगा ओलिगोसैकेराइड। ठीक है, ओलिगोसैकेराइड। ओलिगोसैकेराइड सामान्यतः दो से दस मोनोसैकेराइड से मिलकर बना है, पॉलीमर होता है। यह कोशिका पहचान और कोशिका बंधन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ठीक है, तो आज हमने इतना देखा है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, मेहनत को सपोर्ट करें। अगर आप, आपका सपोर्ट होगा तो आपको सब कुछ सही टाइम पर मिल जाएगा, क्योंकि आपके सपोर्ट से ही हमें मोटिवेशन मिलती है मेहनत करने को। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और एक मैराथन आएगा बायोलॉजी का, और बायोलॉजी पूरा कवर हो जाएगा। आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि बायोलॉजी के बाद क्या कवर करवाया जाए। ठीक है, फिजिक्स, केमिस्ट्री या फिर कोई जनरल स्टडीज का कोई सेक्शन, जैसे कि ज्योग्राफी हो या फिर इकोनॉमिक्स हो, तो इकोनॉमिक्स पहले छोड़ ही देते हैं, पहले ज्योग्राफी कर लेंगे। ठीक है, तो ज्योग्राफी या फिर फिजिक्स केमिस्ट्री में आप बता सकते हैं क्या करवाया जाए। ठीक है, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक।